तो हम लोग बात कर रहे थे आपके लूसेंट सामान्य ज्ञान के बारे में, और आप लोगों ने देखा होगा कि एक बड़ा हिस्सा हम लोग लूसेंट का कवर कर चुके हैं। और मुझे लगता है कि आप लोग किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, अगर आप लोगों ने उसके पुराने क्वेश्चंस पेपर चार से पाँच साल पुराने देखे होंगे और जिसमें आपने देखा होगा कि जीके जीएस से अच्छी खासी संख्या में क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, तो आप लोग लूसेंट का महत्व समझते होंगे कि आपकी परीक्षा के लिए लूसेंट कितना महत्वपूर्ण है। और आप देखिए स्टेट PCS में, या आप देखिए सिविल सर्विस का, जब आप देखिए प्रीलिम्स होता है और बहुत नज़दीक आ जाता है, आपके पास कम टाइम बचता है, तो आप लोग रिवीजन के तौर पर आप लोग लूसेंट को भी पढ़ लेते हैं। और भी वैसे आपके एग्जाम होते हैं SSC, bank, Railway या टीचर्स भर्ती, या आप देखिए पुलिस, एसआई, दरोगा, इस तरह के तमाम एग्जाम होते हैं जिनमें जीके जीएस जरूर पूछी जाती है। तो उन सभी के लिए आप कहिए कि लूसेंट एक रामबाण की तरह काम करता है। और आप में से कई लोगों ने मांग की हुई थी कि नई लूसेंट जो आई हुई है लेटेस्ट, उस पर हमें बात करनी चाहिए, तो उसी को हम लोग कवर कर रहे हैं। और इसके लिए लूसेंट बुक रिव्यू के नाम से एक प्लेलिस्ट सूची बना दी गई है, उसी में आपकी सभी क्लासें डली हुई है। चाहे आप लोग इतिहास की देख लीजिए, चाहे भूगोल की देख लीजिए, इकोनॉमी की देख लीजिए, संविधान की देख लीजिए, साइंस की देख लीजिए। और आज हम लोग साइंस में ही बात करने वाले हैं विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी के बारे में, क्योंकि आप सभी लोगों ने देखा होगा कि पिछली क्लास में हम लोगों ने आपका जीव विज्ञान देखा हुआ था। विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी में क्या-क्या पढ़ेंगे? भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान पर बात करेंगे, भारतीय परमाणु अनुसंधान पर भी बात करेंगे, भारतीय रक्षा प्रौद्योगिकी पर भी बात करेंगे। आप लोगों ने ये बताइए आप लोग कि आप लोग किस किस एग्जाम की तैयारी करते हैं? क्या आप लोगों ने हकीकत में पुराने जो भी क्वेश्चन पेपर रहे हैं उन्हें देखा है? और मुझे देखता है, मुझे लगता है कि देखा होगा तो आप लोग इस लूसेंट को बहुत अच्छे से कवर कर पाएंगे, क्योंकि जब आपको मालूम होगा कि आपकी परीक्षा में इस तरह का क्वेश्चन पूछा जाता है और आप लोग किसी लाइन को पढ़ रहे होंगे तो आपके दिमाग में वही एक क्वेश्चन बन जाएगा कि इस लाइन से इस तरह का क्वेश्चन बन सकता है। समझ में आ रहा है? तो आप लोग इसीलिए कहता हूं कि जरूर आप लोग पुराने क्वेश्चन पेपर देखा करिएगा और देखना चाहिए। अब हम लोग लूसेंट में बात करते हैं किसमें, आपका जो विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी है, इसे शुरू कर लेते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान के बारे में।
और भारतीय राष्ट्रीय अंतरिक्ष अनुसंधान समिति का गठन उन्नीस सौ बासठ में प्रसिद्ध अंतरिक्ष वैज्ञानिक डॉक्टर विक्रम साराभाई और भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम के जनक भी इन्हें कहा जाता है की अध्यक्षता में किया गया था, और जिसमें जिसने परमाणु ऊर्जा विभाग के अंतर्गत कार्य करना प्रारंभ किया था। तो सबसे पहले तो आपसे यही पूछ लेगा कि भारतीय राष्ट्रीय अंतरिक्ष अनुसंधान समिति की स्थापना कब की गई थी? उन्नीस सौ बासठ में। किसकी अध्यक्षता में? डॉक्टर विक्रम साराभाई। अगर आपसे पूछे कि भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम के जनक कौन रहे, तो याद रखिए डॉक्टर विक्रम साराभाई को कहा जाता है। और एक क्वेश्चन आप देखिए तमाम एग्जाम में पूछा जा चुका है और पूछे जाने की संभावना भी रहती है। भारतीय राष्ट्रीय अंतरिक्ष अनुसंधान समिति का पुनर्गठन करके पाँच पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन की स्थापना की गई थी, यानी कि इसरो की। समझ रहे हैं आप लोग? भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन की स्थापना कब की गई थी? पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को, ठीक है। और भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम को सुचारू रूप से संचालित करने के लिए अंतरिक्ष आयोग, अंतरिक्ष विभाग की स्थापना उन्नीस सौ बहत्तर में की गई। कब? उन्नीस सौ बहत्तर में की गई। और इसरो को अंतरिक्ष विभाग के नियंत्रण में रखा गया। फिर आप देखेंगे कि भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम की शुरुआत नवंबर उन्नीस सौ तिरसठ में तिरुअनंतपुरम स्थित सेंट मैरी मैगडे मैगडेलेन चर्च के एक कमरे में हुई थी और 21 नवंबर उन्नीस सौ तिरसठ को देश का पहला साउंडिंग रॉकेट नाइक एपास अमेरिका निर्मित था को थुम्बा भूमध्य रेखीय रॉकेट प्रक्षेपण केंद्र से प्रक्षेपित किया गया था। क्या किया गया था? प्रक्षेपित किया गया था। अंतरिक्ष विज्ञान के क्षेत्र की कुछ महत्वपूर्ण घटनाएं, इन्हें भी घटनाओं से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो ये आपके दिनांक हो गए, जिस तारीख को ये घटना घटी, अंतरिक्ष यान हो गया, उपलब्धि क्या रही है इसकी। स्पुतनिक फाइव, स्पुतनिक फर्स्ट चार अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तावन की बात है। तो पूर्व सोवियत संघ द्वारा अंतरिक्ष में प्रमोचित सबसे पहला उपग्रह था ये स्पुतनिक फर्स्ट। स्पुतनिक सेकंड, तो आप देखिए कि सबसे पहले सो, पूर्व सोवियत संघ के पास ही इस तरह की तकनीक का विकास हुआ। और एक बात और आपको बता दूं, जिसे आज लोग सोवियत संघ के नाम से जानते थे ना, उसमें आप देखिए रूस और बाकी देश शामिल थे, तब तक ये सोवियत संघ कहलाता था। लेकिन उन्नीस सौ इक्यानवे में आप जानते हैं कि सोवियत संघ का विघटन हो गया था, सभी देश अलग हो गए थे। तो आप देखेंगे तीन नवंबर उन्नीस सौ सत्तावन को स्पुतनिक सेकंड अंतरिक्ष में जीवित कुत्ते लाइका को ले जाने वाला पहला उपग्रह था। कौन सा? Sputnik second. फिर आप देखेंगे अठारह दिसंबर उन्नीस सौ अंठावन को स्कोर अंतरिक्ष में स्थापित पहला संचार उपग्रह था।
फिर आप देखेंगे 4 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को लूना थ्री पहला अंतरिक्ष यान जिसने चंद्रमा के उस पृष्ठ के चित्र भेजे जो पृथ्वी से दिखाई नहीं पड़ते हैं। फिर आप देखेंगे 12 अप्रैल 1961 को वोस्टॉक फर्स्ट मानव द्वारा पहली अंतरिक्ष यात्रा थी। पूर्व सोवियत संघ के यूरी गागरिन ने पृथ्वी की एक परिक्रमण 12 अप्रैल 1961 में किया था। फिर आप देखेंगे कि 4 दिसंबर उन्नीस को वोस्टॉक सिक्स ये पूर्व सोवियत संघ की वेलेंटाइना टेरी टेरिस्कोवा प्रथम महिला अंतरिक्ष यात्री बनी थी। फिर आप देखेंगे इंटेलसेट ये चार छः अप्रैल उन्नीस सौ पैंसठ की बात है, व्यवसायिक उपयोग के लिए पहला संचार उपग्रह था ये। फिर आप देखेंगे वेनेरा थ्री ये ग्यारह सोलह नवंबर उन्नीस सौ पैंसठ की बात है, पहला अंतरिक्ष यान जो किसी अन्य ग्रह अर्थात शुक्र ग्रह पर उतरा था। फिर आप देखेंगे इक्कीस अक्टूबर उन्नीस सौ छियासी की घटना है, लूना सिक्स लूना नाइन और चंद्रमा तल पर सफलतापूर्वक उतरने वाला पहला अंतरिक्ष यान था। फिर आप देखेंगे चौदह नवंबर उन्नीस सौ उनहत्तर की घटना है, सोयूज फोर सबसे पहला प्रयोगात्मक अंतरिक्ष केंद्र था ये। इनसे क्वेश्चन पूछ लेगा, ठीक है। सोलह जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर की बात है, अपोलो ग्यारह नील आर्मस्ट्रांग चंद्रमा पर कदम रखने वाला पहला मानव बना था और इसके बाद एडविन एल्ड्रिन चंद्रमा की धरती पर उतरा था। फिर आप देखेंगे मार्च सेकंड ये उन्नीस मई उन्नीस सौ इकहत्तर की बात है, मंगल ग्रह पर पहली बार अंतरिक्ष यान को का उतारा गया था, ठीक है। तो इन्हें भी, इन घटनाओं को जरूर याद रखिएगा। अंतरिक्ष केंद्र और इकाइयों की बात करें तो विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र ये तिरुवनंतपुरम में आपको देखने को मिलेगा। कौन सा? विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र तिरुवनंतपुरम में। यह केंद्र रॉकेट अनुसंधान और प्रक्षेपण यान विकास परियोजनाओं को बनाने और उन्हें क्रियान्वित करने में अग्रणी भूमिका निभाता है। अभी तक के सभी प्रक्षेपण यानों इसमें एस एल वी थ्री और A S L V, P S L V और जी एस एल वी को इस केंद्र में विकसित किया गया है। किसमें? विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र तिरुवनंतपुरम में। इसरो उपग्रह केंद्र ये बेंगलुरु में आपको देखने को मिलेगा और इस केंद्र में उपग्रह परियोजनाओं में के डिजाइन, निर्माण, परीक्षण और प्रबंधन कार्य संपन्न किए जाते हैं। अंतरिक्ष उपयोग केंद्र ये हैदराबाद में आपको, माफ करिए, अहमदाबाद में आपको देखने को मिलेगा अंतरिक्ष उपयोग केंद्र। और इस केंद्र के प्रमुख कार्यों में दूरसंचार व टेलीविजन में उपग्रह का प्रयोग, प्राकृतिक संसाधनों के सर्वेक्षण प्रबंधन के लिए दूर संवेदन, मौसम विज्ञान, भूमापन, पर्यावरण पर्यवेक्षण आदि शामिल हैं। फिर आप देखेंगे सार केंद्र ये हरि श्री हरिकोटा में, यह इसरो का प्रमुख प्रक्षेपण केंद्र है जो आंध्र प्रदेश के पूर्वी तट पर आपको देखने को मिलेगा। इस केंद्र में भारतीय प्रक्षेपण यान के ठोस ईंधन रॉकेट के विभिन्न चरणों का पृथ्वी पर परीक्षण और प्रणोदक का प्रसंस्करण भी किया जाता है यहाँ। फिर आप देखेंगे द्रव प्रणोदक प्रणोदक प्रणाली केंद्र ये तिरुवनंतपुरम, मंगलौर और महेंद्रगिरी तमिलनाडु में इस केंद्र की शाखाएं हैं। यह केंद्र इसरो के उपग्रह प्रक्षेपण यानों और उपग्रहों के लिए द्रव ईंधन से चलने वाले चालक नियंत्रण प्रणालियों और इंजनों के डिजाइन, विकास और आपूर्ति के लिए कारगर है। महेंद्रगिरी में द्रव ईंधन से चलने वाले रॉकेट इंजनों की की परीक्षण सुविधा उपलब्ध है। फिर आप देखेंगे इसरो टेलीमेट्री निगरानी एवं नियंत्रण नेटवर्क, इस नेटवर्क का मुख्यालय तथा उपग्रह नियंत्रण केंद्र बेंगलुरु में स्थित है। श्रीहरिकोटा, तिरुवनंतपुरम, बेंगलुरु, लखनऊ, पोर्ट ब्लेयर और मॉरिशस में इसके भूकेंद्र हैं। इसका प्रमुख कार्य इसरो के प्रक्षेपण यानों और उपग्रह मिशनों और तथा अन्य अंतरिक्ष एजेंसियों को टेलीमेट्री, निगरानी, नियंत्रण सुविधाएं प्रदान करता है। फिर आप देखेंगे मुख्य नियंत्रण सुविधा ये हसन, ये आप देखें तो इनसैट उपग्रह के प्रक्षेपण के बाद की सभी गतिविधियां यथा उपग्रह को कक्षा में स्थापित करना, केंद्र से उपग्रह का नियमित संपर्क स्थापित करना, कक्षा में उपग्रह की सभी क्रियाओं पर निगरानी एवं नियंत्रण का दायित्व कर्नाटक के हासन स्थित मुख्य नियंत्रण सुविधा केंद्र के पास है। इस इसरो का दूसरा मुख्य नियंत्रण सुविधा केंद्र मध्य प्रदेश के भोपाल में 11 अप्रैल 2005 को स्थापित किया गया था। और आप सभी जानते हैं मध्य प्रदेश की राजधानी है भोपाल। तो इसरो जड़त्व प्रणाली इकाई तिरुवनंतपुरम में देखने को मिलेगा। इसरो की ये इस इकाई का प्रमुख कार्य प्रक्षेपण यानों और उपग्रहों के लिए जड़त्व प्रणाली का विकास करना है। फिर आप देखेंगे भौतिक अनुसंधान प्रयोगशाला अहमदाबाद, अंतरिक्ष विभाग के अंतर्गत कार्यरत यह संस्थान अंतरिक्ष और संबद्ध विज्ञान में अनुसंधान एवं विकास करने वाला प्रमुख राष्ट्रीय केंद्र है। राष्ट्रीय दूर संवेदी एजेंसी हैदराबाद, अंतरिक्ष विभाग के अंतर्गत कार्यरत यह एजेंसी उपग्रह से प्राप्त आंकड़ों का उपयोग करके पृथ्वी के संसाधनों की पहचान, वर्गीकरण और निगरानी करने की जिम्मेदारी निभाती है। इसका प्रमुख केंद्र बालानगर है और इसके अतिरिक्त देहरादून स्थित भारतीय दूर संवेदी संस्थान भी राष्ट्रीय दूर संवेदी एजेंसियों का ही एक अंग है। तो ये भी याद रखिएगा आप लोग। प्रमुख भारतीय उपग्रह देख लीजिए, इनसे डायरेक्ट क्वेश्चंस बन जाता है। तो सबसे पहले आर्यभट्ट के बारे में जान लेते हैं। स्वदेशी तकनीक से निर्मित प्रथम भारतीय उपग्रह आर्यभट्ट को 19 अप्रैल 1975 को पूर्व सोवियत संघ की बीकानूर अंतरिक्ष केंद्र से इंटरकॉस्मोस प्रशिक्षण यान द्वारा पृथ्वी के निकट वित्तीय कक्षा में पाँच सौ चौरानवे किलोमीटर की ऊंचाई पर सफलतापूर्वक स्थापित किया गया। इसका वजन 360 किलोग्राम था और इस अभियान के तीन प्रमुख लक्ष्य थे: वायु विज्ञान प्रयोग, सौर भौतिकी विज्ञान प्रयोग और एक्स किरण खगोलिकी प्रयोग। इस उपग्रह में संचार व्यवस्था से जुड़े कुछ प्रयोग किए गए और विशुद्ध रूप से वैज्ञानिक उपग्रह के रूप में विकसित आर्यभट्ट को सक्रिय कार्यविधि मात्र छह माह निर्धारित की गई थी, परंतु इसने मार्च 1980 तक अंतरिक्ष से आंकड़े भेजने का कार्य एक तरह से किया। एक बात और आपको बता दूं, देखिए इसीलिए कहते हैं रूस हमारा बहुत ही भरोसेदार मित्र रहा है। और जब देखिए खाद्यान्न संकट की बात कर लीजिए या जब भी हमारे ऊपर संकट आया है तो रूस ने मदद की हुई है, समझ रहे। और जो अमेरिका की बात करते रहते हैं ना आजकल, आप देखते हैं अमेरिका की तरफ हमारा झुकाव दिखाई दे रहा है आप लोगों को। आप देखिए कि एक तरह से अमेरिका एक मतलबी दोस्त की तरह है। आज आप देखिए कि चाइना को रोकने आए हैं उसे आगे बढ़ने से, तो भारत के बिना ये संभव नहीं है, इसलिए भारत से अमेरिका नज़दीकियां बढ़ा रहा है। एक समय आप सोचिए वही समय था जब जो अमेरिका है चाइना और पाकिस्तान का खास मित्र हुआ करता था, रूस हमारा मित्र हुआ करता था, ठीक है। उपग्रह के प्रकारों की बात करें तो आप देखेंगे कि परिक्रमा पथ के मापदंडों के आधार पर उपग्रहों को चार वर्गों में विभाजित किया गया है। और निम्न भूकक्षीय कक्षा, इस प्रकार के उपग्रह सामान्यतः एक अंडाकार कक्षा में सामान्यतः 200 से लेकर 600 किलोमीटर की सीमा में कार्यरत होते हैं। सौर तुल्यकालिक कक्षीय उपग्रह, इस प्रकार के उपग्रह निकट वृत्तीय ध्रुवीय कक्षा में उत्तर से दक्षिण की ओर चलते हुए एक निश्चित ऊंचाई 500 से 1000 किलोमीटर पर अपना कार्य करते हैं। जब ये उपग्रह उत्तर से दक्षिण की ओर गुजरते हैं तो पृथ्वी की सतह पर एक कटी हुई फसल के जैसा सुस्थिर सौर दीप्त क्षेत्र दृश्यमान होता है। पीएसएलवी ने से छोड़ा गया भारतीय सुदूर संवेदी उपग्रह इसी वर्ग में आता है। फिर आप देखेंगे भू तुल्यकालिक उपग्रह, ये उपग्रह एक वृत्ताकार विषुवत विषुवतीय कक्षा में छत्तीस हजार किलोमीटर की निश्चित ऊंचाई पर 24 घंटे में एक बार पृथ्वी की परिक्रमा करते हैं। चूंकि पृथ्वी भी अपनी धुरी पर इतने ही समय में परिभ्रमण करती है, अतः भी ये पृथ्वी के सापेक्ष स्थिर प्रतीत होते हैं। इनसेट श्रेणी के उपग्रह इसी वर्ग में आते हैं। फिर आप देखेंगे दीर्घवृत्तीय मौलनिया कक्षा 504 किलोमीटर भू से लेकर उनतालीस हजार आठ सौ चौंतीस किलोमीटर अभू की ऊंचाई पर भ्रमण करने वाले उपग्रह इस वर्ग में आते हैं, तो इन्हें भी याद रखेगा। भास्कर एक भी हमारा उपग्रह है। प्रायोगिक पृथ्वी पर्यवेक्षक उपग्रह भास्कर एक को 7 जून उन्नीस सौ उन्यासी को पूर्व सोवियत संघ के प्रक्षेपण केंद्र बैकानूर से इंटरकॉस्मोस प्रक्षेपण यान द्वारा पृथ्वी से 525 किलोमीटर की ऊंचाई पर पूर्व निर्धारित कक्षा में सफलतापूर्वक स्थापित किया गया। इसका लक्ष्य जल विज्ञान, हिमगलन, समुद्री विज्ञान, वानिकी के क्षेत्र में भू पर्यवेक्षण अनुसंधान करना है। इसने 1 अगस्त उन्नीस सौ इक्यासी को कार्य करना बंद कर दिया। फिर आप देखेंगे भास्कर दो, भास्कर एक के संशोधित प्रतिरूप भास्कर दो को भी रूसी प्रक्षेपण केंद्र बैकानूर से 20 नवंबर उन्नीस सौ इक्यासी को पृथ्वी से आप देखेंगे 525 किलोमीटर की ऊंचाई पर स्थापित किया गया और इसका घूर्णन कक्षा तल के लंबवत रखा गया है। समीर उपकरण के कारण भास्कर सेकंड द्वारा समुद्री सतह का ताप, समुद्री स्थिति, बर्फ गिरने व पिघलने आदि जैसी अनेक घटनाओं का व्यापक विश्लेषण किया गया है। फिर आप देखेंगे रोहिणी श्रृंखला, रोहिणी उपग्रह श्रृंखला के अंतर्गत भारतीय प्रक्षेपण केंद्र श्रीहरिकोटा से भारतीय प्रक्षेपण यान एस एल वी थ्री द्वारा चार उपग्रह प्रक्षेपित किए गए हैं और इस श्रृंखला के उपग्रह के प्रक्षेपण का मुख्य उद्देश्य भारत के प्रथम उपग्रह प्रक्षेपण यान यानी कि एस एल वी थ्री का परीक्षण करना था। और इस अभियान का प्रथम एवं द्वितीय प्रायोगिक परीक्षण असफल रहा था। कौन सा? प्रथम और तृतीय अभियान। इस अभियान के द्वितीय प्रायोगिक परीक्षण में Rohini R S first R S first को अठारह यह 18 जुलाई 1980 की बात है, को श्रीहरिकोटा से एस एल वी थ्री प्रक्षेपण यान से सफलतापूर्वक प्रक्षेपित किया गया था। और इस प्रकार रोहिणी आर एस फर्स्ट भारतीय भूमि से भारतीय प्रक्षेपण यान द्वारा प्रक्षेपित प्रथम भारतीय उपग्रह था, लेकिन ये सफल नहीं हो पाया था, ठीक है। और चतुर्थ आप देखेंगे प्रायोगिक परीक्षण में रोहिणी आर एस डी टू को 17 अप्रैल उन्नीस सौ तिरासी को श्रीहरिकोटा से S L V three D three D two द्वारा सफलतापूर्वक प्रक्षेपित किया गया था। और इस सफलता ने एस एल वी थ्री को एक प्रमाणित प्रमाणिक प्रक्षेपण यान सिद्ध कर दिया। भारत को छोटे प्रक्षेपण यानों को विकसित करने वाले देशों की श्रेणी में ला दिया। तो पहला और तीसरा सफल हुआ था इसमें, ठीक है। प्रायोगिक संचार उपग्रह एप्पल, एप्पल भारत का सं, पहला संचार उपग्रह था जिसे भूस्थितिक कक्षा में स्थापित किया गया था। और भारत के प्रथम प्रायोगिक संचार उपग्रह एप्पल को 19 जून 1981 को फ्रेंच गुआना के कोरू अंतरिक्ष प्रक्षेपण केंद्र से यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी के एरियन फोर प्रक्षेपण यान द्वारा भूस्थिर कक्षा में लगभग 36,000 किलोमीटर की ऊंचाई पर स्थापित किया गया। और इस उपग्रह का उपयोग राष्ट्रीय संचार व्यवस्था को आधुनिक बनाने, घरेलू संचार व्यवस्था, रेडियो नेटवर्क डाटा संप्रेषण, दूरदराज के क्षेत्रों में संचार व्यवस्था स्थापित करने, भूस्थितिक कक्षा में उपग्रहों के प्रक्षेपण की तकनीक का ज्ञान प्राप्त करने तथा संचार के लिए उपयुक्त सी बैंड ट्रांसपोंडर के प्रयोग आदि में किया जाता है। एप्पल से प्राप्त तकनीकी अनुभव में इंटरनेट श्रृंखला, इनसैट श्रृंखला के निर्माण और विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। फिर आप देखेंगे विस्तारित रोहिणी उपग्रह श्रृंखला और सरोस, इस श्रृंखला का उद्देश्य 100 से 500 किलोग्राम बड़ के उपग्रह का निर्माण करना, जिन्हें संवर्धित उपग्रह प्रक्षेपण यान द्वारा छोड़ा छोड़ा था ए एस एल वी द्वारा। इस श्रृंखला के चार उपग्रह सराव फर्स्ट आप देखें सरोस, सेकंड सरोस, थर्ड, फोर प्रक्षेपित रहे। इसमें आप देखेंगे फर्स्ट और सेकंड असफल रहे थे और थर्ड और सेकंड, थर्ड और फोर सफल रहे। भारतीय राष्ट्रीय उपग्रह इनसैट प्रणाली और भारतीय राष्ट्रीय उपग्रह प्रणाली अर्थात इनसैट प्रणाली एक बहुउद्देशीय कारगर उपग्रह प्रणाली है जो एशिया प्रशांत क्षेत्र में सबसे बड़ी घरेलू संचार उपग्रह प्रणालियों में से एक है। इसका उपयोग लंबी दूरी के घरेलू दूरसंचार, ग्रामीण ग्रामीण क्षेत्रों में उपग्रह के माध्यम से सामुदायिक दूरदर्शन के सीधे राष्ट्रव्यापी प्रसारण को बेहतर बनाने, भूस्थित ट्रांसमीटरों के माध्यम से पुनः प्रसारण हेतु आकाशवाणी तथा दूरदर्शन कार्यक्रमों को देश भर में प्रसारित करने, मौसम संबंधी जानकारी, वैज्ञानिक अध्ययन हेतु भू सर्वेक्षण आंकड़ों के संप्रेषण में किया जाता है। इनसैट प्रणाली अंतरिक्ष विभाग, दूरसंचार विभाग, भारतीय मौसम विभाग, आकाशवाणी तथा दूरदर्शन का संयुक्त प्रयास, जबकि इनसैट अंतरिक्ष कार्यक्रम की व्यवस्था, निगरानी संचालन का पूर्ण दायित्व अंतरिक्ष विभाग को सौंपा गया है। इनसैट प्रणाली की प्रथम पीढ़ी में चार उपग्रह इनसैट एक, one A, one B, one C, one D और द्वितीय पीढ़ी में आप देखेंगे पांच उपग्रह INSAT two A, two B, two C, two D और टू ई। तृतीय श्रेणी में आप देखेंगे पांच उपग्रह three A, three B, three C, three D, three, ठीक है। और चौथी पीढ़ी में सात उपग्रह प्रक्षेपण की योजना बनाई गई है और चौथी पीढ़ी के उपग्रह four A, four C, four B, four C R का प्रक्षेपण हो चुका है अभी तक, तो इन्हें भी याद रखिएगा। भारतीय दूर संवेदी उपग्रह प्रणाली, भारत में राष्ट्रीय प्राकृतिक संसाधन संसाधन प्रबंधन प्रणाली की सहायता के लिए भारतीय दूर संवेदी उपग्रह प्रणाली का विकास आईआरएस का विकास किया गया। इसका मुख्य उद्देश्य प्राकृतिक संसाधनों, मृदा, जल, भूजल, सागर, वन का सर्वेक्षण और सतत निगरानी करना है। दूर संवेदी उपग्रह प्रणाली के अंतर्गत पृथ्वी के गर्भ में छिपे संसाधनों को स्पर्श किए बिना विकिरण विधि द्वारा विश्वसनीय और प्रमाणिक जानकारी उपलब्ध कराई जाती है। इसके तहत उपग्रह में लगे इलेक्ट्रॉनिक कैमरों से पृथ्वी से पृथ्वी स्थित पृथ्वी पर स्थित वस्तुओं का चित्र लेते हैं और उन चित्रों के विश्लेषण से जानकारी प्राप्त करते हैं। दूर संवेदी उपग्रहों के उपयोग से सुदूर संवेदन की प्रक्रिया को एक निश्चित अंतराल के बाद दोहराकर किसी स्थानीय स्थान विशेष पर समय अनुसार हो रहे परिवर्तनों का बारीकी से अध्ययन किया जा सकता है। वर्तमान में आईआरएस उपग्रह किसी विशेष स्थान पर लगभग प्रत्येक दिन तीन सप्ताह के बाद गुजरता है और इस प्रणाली के तहत प्रक्षेपित किए गए उपग्रह I R S first A, I R S one B, I R S one E, I R S P two, I R S one C, I R S P four, I R S P six, Cartosat first, second, third. एक समय आप देखते हैं कि संसाधनों का पता लगाने के लिए फिर चाहे सोना हो या कोई भी धातु हो या खनिज तेल हो, आप देखिए तेल जो आपके कच्चे तेल आप लोग देखते हैं, अब देखिए खुदाई करके पता लगाना होता था, पानी का पता लगाना है तो खुदाई करके पानी की है यहाँ नहीं है। आजकल आप देखिए कि ये सब किससे होने लगा, उपग्रहों से होने लगा, आप समझ रहे हैं, और इसलिए जरूरी रहता है। कार्टोसैट एक देश का प्रथम मैपिंग सैटेलाइट है। अब आप देखिए कि कैसे पता लगा लेते हैं कि इतने क्षेत्र में जंगल है या इतने क्षेत्र में आप देखिए कि गेहूं की उपज हो रही है, क्या हो रहा है, सूखा किस क्षेत्र में पड़ रहा है, इन्हीं से उपयोग करते हैं। मैटसेट, क्या मैटसेट भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम के तहत भारतीय अंतरिक्ष अनुधान अनुसंधान संगठन ने 12 सितंबर सन 2002 को श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से ध्रुवीय उपग्रह प्रक्षेपण यान यानी कि सी फोर के माध्यम से देश के पहले मौसम संबंधी विशिष्ट उपग्रह मैटसेट को भूस्थितिक स्थानांतरण और तथा स्थानांतरण कक्षा में सफलतापूर्वक स्थापित किया गया था। यह पहला मौका था जब किसी भारतीय अंतरिक्ष यान ने 100 किलोग्राम, माफ करिए 1000 किलोग्राम से अधिक भार के उपग्रह को भूस्थितिक कक्षा भूस्थितिक कक्षा से तात्पर्य कि जिस गति से पृथ्वी घूमती है उसी कोणीय गति से उपग्रह भी घूमेगा, जिसके कारण उपग्रह सदा पृथ्वी के एक विशेष स्थान के ऊपर स्थित नजर आएगा में स्थापित किया गया। इससे पूर्व सभी उपग्रह केवल ध्रुवीय कक्षा में ही स्थापित किए गए थे।
और मैटसेट की कक्षा दीर्घवृत्ताकार है, जिससे पृथ्वी से निकटतम बिंदु 250 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है, जबकि अधिकतम दूरी पर स्थित बिंदु 36,000 किलोमीटर की दूरी पर है। यह पहला अवसर था जब भारत में मौसम संबंधी जानकारी प्राप्त करने के लिए स्वदेशी प्रक्षेपण यान से विशेष मौसम उपग्रह प्रक्षेपित किया। इससे पूर्व मौसम संबंधी जानकारी इनसैट श्रेणी के उपग्रह से प्राप्त की जाती थी। और आप देखिए कि आजकल मालूम चल जाता है कि क्या आने वाली है, समझ रहे, चक्रवात आने वाला है, बरसात के बारे में बता देता है कि आज मौसम ऐसा रहने वाला है, ऐसा रहने वाला है। आप सोचिए कि एक समय जो आपदाएं आती थी और जान माल की हानि कितनी बड़ी, आप सोचिए कि दुर्घटनाएं होती थी। आज काफ़ी काफ़ी हद तक दो तीन दिन पहले बता देते हैं कि ये चक्रवात आने वाला है और वो उस क्षेत्र से लोगों को हटा लीजिए। 2019-20 में भारत द्वारा सफलतापूर्वक प्रक्षेपित उपग्रह माइक्रोसेट आर ये 24 जनवरी 2019 को भारतीय भू तुल्यकालिक उपग्रह प्रक्षेपण यान यानी कि P S L V C चवालीस द्वारा इमेजिंग सैटेलाइट माइक्रोसेट आर और स्टूडेंट सैटेलाइट कलाम सेट का सफल प्रक्षेपण किया गया है प्रक्षेपण किया गया है। कार्टोसेट थर्ड ये 27 नवंबर 2019 की बात है, P S L V C forty seven द्वारा कार्टोसेट थर्ड तथा तेरह कर कमर्शियल नैनो सैटेलाइट का सफलतापूर्वक प्रक्षेपण किया गया। फिर आप देखें कि रीसेट टू we are one ग्यारह दिसंबर 2019 को P S L V C forty eight द्वारा रीसेट टू बी are one और नौ कॉमर्शियल उपग्रहों का प्रक्षेपण किया गया। यह आपदा प्रबंधन में मदद करेगा। जी सेट तीस सत्रह फरवरी की बात है, माफ करिए सत्रह जनवरी की बात है 2020 की। एरियन फाइव बी ए दो सौ इक्यावन के द्वारा फ्रांस के फ्रेंच गुआना स्थित कोरू द्वीप से छोड़ा गया। जी सेट तीस एक संचार उपग्रह और ए इनसेट फोर ए की तरह जगह कार्य करेगा। इसरो के अनुसार इस उपग्रह उपग्रह से टेलीपोर्ट सेवा, digital satellite news gathering, DTH television सेवा, मोबाइल सेवा कनेक्टिविटी बेहतर और बेहतर होगी और जहां अभी मोबाइल सेवा नहीं है वहां भी इसकी मदद से मोबाइल सेवा शुरू की जा सकेगी। इसकी मदद से देश में फाइव जी मोबाइल सेवा की शुरुआत हो सकेगी और इसके कोबैंड सिग्नल से पृथ्वी पर चल रही गतिविधियों को पकड़ा जा सकता है। इस उपग्रह से मौसम संबंधी ज़्यादा सटीक जानकारी प्राप्त की जा सकती है। आपदाओं की पूर्व सूचना एवं खोजबीन में भी मदद मिलेगी। रेस्क्यू ऑपरेशन भी ज़्यादा सटीक किए जा सकेंगे इससे। अंतरिक्ष में प्रथम भारतीय तो तीन अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी को स्क्वाड्रन लीडर राकेश शर्मा अंतरिक्ष में जाने वाले प्रथम भारतीय था। ये क्वेश्चंस भी कई बार पूछ लेते। ये दो अन्य सोवियत अंतरिक्ष यात्रियों के साथ सोयूज टी टू अंतरिक्ष यान में कजाकिस्तान में बैंकावोर कोस्मोड्रोम से अंतरिक्ष में गए थे। स्क्वाड्रन लीडर राकेश शर्मा ने 11 अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी को सुरक्षित पृथ्वी पर वापसी भी की हुई थी। तो राकेश शर्मा को जरूर याद रखिएगा, ठीक है।
तत्कालीन प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी ने सोवियत अंतरिक्ष केंद्र पर स्क्वाड्रन लीडर स्क्वाड्रन लीडर राकेश शर्मा से बातचीत की थी। उन्होंने पूछा, अंतरिक्ष से भारत कैसा दिखता है? शर्मा का उत्तर था कि सारे जहां से अच्छा। ठीक है, और अंतरिक्ष यात्रियों के अलग अलग नाम, यूएसए में एस्ट्रोनाइट्स, रूस में कॉस्मोनाइट्स, चीन में टाइकोनाइट्स। ठीक है, अंतरिक्ष में मानव भेजने वाला भारत का चौदहवां राष्ट्र बना और इसको स्क्वाड्रन लीडर राकेश शर्मा अंतरिक्ष में जाने वाले एक सौ उनतालीसवें अंतरिक्ष यात्री थे। अंतरिक्ष में जाने वाली भारतीय मूल की प्रथम महिला कल्पना चावला थी। इनकी डेथ 1 फरवरी 2003 को अंतरिक्ष यान कोलंबिया के मिशन एस टी एस एक सौ सात के वातावरण में पुनः प्रवेश के कुछ देर बाद पश्चात नष्ट हो जाने से हो गई थी। ठीक है, फिर आप चंद्रयान चंद्रयान फर्स्ट के बारे में सुनते हैं। चंद्रयान के लिए भारत का पहला मिशन चंद्रयान फर्स्ट है। यह विश्व का अड़सठवां चंद्र अभियान है। भारत ने अपने पहले चंद्रयान का प्रक्षेपण श्रीहरिकोटा के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से 22 अक्टूबर 2008 को ध्रुवीय उपग्रह प्रक्षेपण वाहन यानी कि P S L V C eleven के जरिए किया था, सी ग्यारह के। और प्रथम चंद चंद्रमा अभियान सोवियत संघ ने 2 जनवरी उन्नीस सौ उनसठ को भेजा था। द्वितीय चंद्रमा अभियान 3 मार्च उन्नीस सौ उनसठ को अमेरिका ने भेजा था। आप समझ सकते हैं कि हम लोग बाकी देशों से तकनीक में कितने पीछे हैं। जो काम आप देखिए रूस ने और अमेरिका ने उन्नीस सौ उनसठ में कर लिया था, वो हम लोग दो हज़ार अठारह में आठ में कर रहे हैं। अमेरिका, यूरोप संघ, रूस, जापान व चीन के बाद भारत छठा देश ऐसा है जो चंद्रमा के लिए यान भेजने में सफल रहा है। ग्यारह पेलोड युक्त चंद्रयान फर्स्ट से सिग्नल प्राप्त करने के लिए बाईस बत्तीस मीटर व्यास की एक विशाल एंटीना की स्थापना कर्नाटक के में बेंगलुरु से 40 किलोमीटर दूर व्यालालू में की गई। और यह प्रथम अवसर था जब एक साथ ग्यारह उपकरण विभिन्न अध्ययनों के लिए एक किसी यान के साथ भेजे गए। भारत का पहला चंद्र अभियान चंद्रयान फर्स्ट अपने साथ राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा भी ले गया, जिसे मून इम्पैक्टर पोप चंद्रमा की सतह पर स्थापित करेगा। चंद्रयान सेकंड ये 22 जुलाई 2019 को भारतीय भूतुल्यकाली उपग्रह प्रक्षेपण यान यानी कि G S L V M K M K third G S L V M K third द्वारा चंद्रयान टू को सफलतापूर्वक प्रक्षेपित किया गया। इसमें ऑर्बिटल लैंडर विक्रम, रोवर विज्ञान प्रज्ञान का इस्तेमाल किया गया। लैंडर विक्रम का सफलतापूर्वक सॉफ्ट लैंडिंग नहीं होने के कारण यह अभियान पूर्ण सफल नहीं हो सका, लेकिन काफ़ी हद तक हम लोग इसमें भी सफल रहे। भारत का मंगल मिशन, भारतीय वैज्ञानिकों ने पूर्ण रूप से तैयार मंगल मिशन जिसे मंगलयान दिया नाम दिया, ये 24 सितंबर 2014 को सुबह 8 बजे मंगल की कक्षा में प्रवेश कर गया और इसके साथ ही अपने पहले प्रयास में मंगल पर पहुंचने वाला भारत, भारत विश्व का पहला देश बन गया। इसरो द्वारा मंगलयान नामक अपनी अंतरिक्ष परियोजना के अंतर्गत 5 नवंबर 2013 को मंगल ग्रह की परिक्रमा करने हेतु एक उपग्रह आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा स्थित सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से ध्रुवीय उपग्रह प्रक्षेपण यान P S L V C पच्चीस के द्वारा सफलतापूर्वक छोड़ा गया था। और अमेरिका, रूस, यूरोपीय संघ के बाद भारत मंगल की कक्षा में प्रवेश करने वाला पहला देश बन गया। भारत एशिया का पहला देश है जो मंगल की कक्षा में दाखिल हुआ है। नासा, ई एस ई और रॉस कॉस्मोस के बाद इसरो मंगल ग्रह की कक्षा में प्रवेश करने वाली चौथी स्पेस एजेंसी है। मंगल मिशन की कुल लागत आप देखेंगे 450 करोड़ थी। कितनी? 450 करोड़। मंगलयान मंगल ग्रह से निकटतम स्थिति में आने पर मात्र 365 किलोमीटर दूर रहेगा, जबकि सबसे दूर होने पर 8000 किलोमीटर दूर रहेगा। मंगलयान में लगे उपकरणों का उपयोग भविष्य में मौसम, जमीन, खेती और संचार उपग्रह में किया जाएगा। फिर आप देखेंगे प्रक्षेपण यान प्रौद्योगिकी एस एल वी, क्या एस एल वी थ्री, साधारण क्षमता वाले एस एल वी थ्री के विकास से भारत ने प्रक्षेपण यान प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में कदम रखा और 18 जुलाई 1980 को एस एल वी थ्री का सफल प्रायोगिक परीक्षण करके अपनी योग्यता को सिद्ध करते हुए स्वयं को अब अंतरिक्ष क्लब का छठा सदस्य बना लिया। इस क्लब के अन्य पूर्व 5 सदस्य हैं रूस है, अमेरिका है, फ्रांस है, जापान है और चाइना है। एस एल वी थ्री एक चार चरण वा-, चरणों वाला साधारण क्षमता का उपग्रह प्रक्षेपण यान था जो 40 किलोग्राम भार वर्ग के उपग्रहों को पृथ्वी की निचली कक्षा में स्थापित कर सकता था और इसका ईंधन प्रणोदक ठोस था। एस एल वी का कुल 4 प्रायोगिक परीक्षण प्रक्षेपण किए गए, जिनमें द्वितीय और चतुर्थ प्रक्षेपण पूर्णतः सफल रहे थे। और 17 अप्रैल उन्नीस सौ तिरासी को एस एल वी थ्री की चतुर्थ और अंतिम उड़ान द्वारा Rohini R, R S D two को सफलतापूर्वक निर्धारित, निर्धारित कक्षा में स्थापित करने के बाद इस उपग्रह प्रक्षेपण यान के कार्यक्रम, कार्यक्रम को बंद कर दिया गया। फिर आप लोग देखेंगे A S L V, A S L V, तो इसमें इस संबंधित संवर्धित उपग्रह प्रक्षेपण यान अर्थात ए एस एल वी वास्तव में ए एस एल वी थ्री का ही संवर्धित रूप है। इसे 100 से पा-, 150 किलोग्राम भार वर्ग के उपग्रहों को पृथ्वी की निचली कक्षा में स्थापित करने के उद्देश्य से विकसित किया गया था और यह एक 5 चरणों वाला संवर्धित उपग्रह प्रक्षेपण यान है। ठोस प्रणोदक ईंधन से चलने वाला ए एस एल वी के स्टेप ऑन प्रथम और द्वितीय चरण के लिए स्वदेशी तकनीक से विकसित हाइड्रोक्सिल टर्मिनेटेड पॉलीब्यूटाडाइन एन टी पी वी प्रणोदक तथा तृतीय और चतुर्थ चरण के लिए एच ई एफ बीस प्रणोदक का प्रयोग किया जा गया था। और A L A S L V के कुल 4 प्रणोदक कराए गए, जिसमें से A S L V D one चौबीस मार्च उन्नीस सौ सत, चौबीस मार्च सतासी एवं A S L V D V D two तेरह जुलाई अठासी की प्रथम दोनों प्रक्षेपण असफल सिद्ध हुए थे उन्नीस सौ अठासी, सतासी, अठासी। P S L V Polar satellite launch vehicle PSLV 1200 kilogram भार वर्ग तक के सम, दूर संवेदी उपग्रहों को 900 किलोमीटर ऊंचाई तक की ध्रुवीय सूर्य तुल्यकालिक एवं या फिर समकालिक कक्षा में स्थापित करने के उद्देश्य से पीएसएलवी का देश में विकास किया गया। और पीएसएलवी एक चार चरणों वाला ध्रुवीय उपग्रह प्रक्षेपण यान है, जिसके प्रथम व तृतीय चरण में ठोस प्रणोदक और द्वितीय व चतुर्थ चरण में आप देखेंगे द्रव प्रणोदक का प्रयोग किया जाता है। ठोस प्रणोदक के अंतर्गत हाइड्रोक्सिल टर्मिनेटेड पॉलीब्यूटा ब्यूटाडाइन का ईंधन के रूप में और अमोनिया परक्लोरेट का ऑक्सीकारक के रूप में प्रयोग होता है। और जबकि द्रव प्रणोदक के रूप में मुख्य रूप से अन अनसेमेटिकल डाईमेथाइल हाइड्रो हाइड्राजाइन और N2O4 का प्रयोग किया जाता है, जो कमरे के ताप पर द्रवीभूत रहता है। पीएसएलवी की कुल तीन उड़ान कराएंगे और जिसमें प्रथम उड़ान असफल और द्वितीय और तृतीय उड़ान पूर्णतः सफल सिद्ध हुई थी। ठीक है, पीएसएलवी पीएसएलवी सी थ्री द्वारा प्रक्षेपित भारतीय दूरसंवेदी प्रौद्योगिकी परीक्षण उपग्रह टीईएस भारत का पहला सैनिक उपग्रह है, जो देशों के समुद्री इलाकों और विशेषकर चीन एवं पाकिस्तान से लगी अंतर्राष्ट्रीय सीमा और नियंत्रण रेखा पर किसी घुसपैठ पर प्रभावी नजर रख सकेंगे। और जीएसएलवी जियो स्टेट स्टेशनरी और geo synchronous satellite launch vehicle GSLV, आप लोग जीएसएलवी एक शक्तिशाली तीन चरणों वाला भूतुल्यकालिक या भूस्थिर उपग्रह प्रक्षेपण यान है। जीएसएलवी के प्रथम चरण में ठोस प्रणोदक, द्वितीय चरण में द्रव प्रणोदक और तृतीय चरण में आप देखेंगे क्रायोजेनिक इंजन का उपयोग किया जाता है। ठोस प्रणोदक के अंतर्गत हाइड्रोक्सिल टर्मिनेटेड पॉलीब्यूटा ब्यूटाडाइन का ईंधन के रूप में और अमोनियम परक्लोरेट का ऑक्सीकरण के ऑक्सीकारक के रूप में इसका उपयोग करते हैं। और द्रव प्रणोदक के अंतर्गत मुख्य रूप से अनसेमेटिकल डाईमेथाइल हाइड्राजाइन N2O4 का प्रयोग एवं N2O4 का प्रयोग किया जाता है, जो कमरे के ताप पर द्रवीकृत रहता है। क्रायोजेनिक तकनीक में प्रणोदक के रूप में अत्यंत निम्न ताप पर द्रव हाइड्रोजन माइनस दो सौ पचास डिग्री सेल्सियस और द्रव ऑक्सीजन माइनस एक सौ तिरासी डिग्री सेल्सियस का प्रयोग होता है। जीएसएलवी की पहली विकासात्मक परीक्षण उड़ान 28 मार्च 2021 असफल रहा और जीएसएलवी डी फर्स्ट ने भी प्रायोगिक संचार उपग्रह जीसैट फर्स्ट को 36,000 किलोमीटर की ऊंचाई पर स्थित भू स्थितिक स्थानांतरण कक्षा में स्थापित नहीं कर सका और लगभग 1000 किलोमीटर नीचे रह गया। लेकिन आप देखेंगे कि जीएसएलवी डी टू ने प्रायोगिक संचार उपग्रह जीसैट दो वजन इसका 1800 किलोग्राम का को पृथ्वी की समानांतर कक्षा से छत्तीस हजार किलोमीटर ऊपर स्थापित कर दिया। और इसको इंडोनेशिया के बियाक और कर्नाटक के हासन स्थित मुख्य नियंत्रण का प्रणाली से संपर्क हो गया। और G S L V D two को श्रीहरिकोटा स्थित सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से 8 मई 2003 को सफलतापूर्वक प्रक्षेपित किया गया था। इस सफलता के बाद भारत ने उन पांच देशों अमेरिका, रूस, यूरोप, यूरोपीय संघ, जापान और चीन के एलीट ग्रुप में शामिल किया गया जो भूस्थितिक प्रक्षेपण में अपना योग्यता सिद्ध कर चुके हैं। प्रक्षेपण यान कहने का मतलब है कि आप देखिए कि एक ऐसी गाड़ी बना रहे हैं आप लोग कि उसमें कोई सामान धर दे रहे हैं, रख दे रहे हैं और वो जिस मंजिल को आप लोग चुन रहे हैं उस स्थान तक पहुंचा दे रही है, और पहुंचाना ही सबसे बड़ी बात है, समझ रहे हैं। क्रायोजेनिक प्रौद्योगिकी, क्रायोजेनिक का शाब्दिक अर्थ होता है निम्न ताप की, और यह ग्रीक भाषा शब्द क्रायो से बना हुआ है जो बर्फ के समान शीतलता के लिए प्रयुक्त होता है। निम्न ताप की विज्ञान में जीरो डिग्री सेल्सियस से 150 डिग्री सेल्सियस के नीचे तापमान को क्रायोजेनिक ताप कहा जाता है। निम्न ताप अवस्था क्रायोजेनिक अवस्था वाले इंजनों में अति निम्न ताप माइनस दो सौ पचास डिग्री सेल्सियस पर हाइड्रोजन का ईंधन के रूप में और ऑक्सीजन का माइनस एक सौ तिरासी डिग्री सेल्सियस का ऑक्सीकारक के रूप में प्रयोग होता है। और इस प्रौद्योगिकी में इन प्रणोदकों को तरल अवस्था में ही प्रयोग किया जाता है और इसमें ईंधन को परम तापीय अवस्था में प्रयोग करने की विशेषता के कारण इसे क्रायोजेनिक इंजन कहते हैं। और इस इंजन की प्रमुख विशेषता है कि क्रायोजेनिक इंजन में प्रयोग होने वाले द्रव हाइड्रोजन एवं द्रव ऑक्सीजन के दहन से जो ऊर्जा पैदा होती है वह ठोस ईंधन आधारित इंजन इंजन से प्राप्त ऊर्जा से कई गुना अधिक होती है। इसमें ईंधन के ज्वलन की दर को नियंत्रित किया जा सकता है, जबकि ठोस ईंधन से परिचालित होने वाले इंजन की ज्वलन की दर को नियंत्रित करना कठिन होता है। इस प्रौद्योगिकी से युक्त ईंधन इंजन में प्रणोदक की प्रति इकाई भार में अधिक बल पैदा होता है, जिससे यान को अधिक बल थ्रस्ट मिलता है। क्रायोजेनिक इंजन को पहली बार प्रयोग अमेरिका द्वारा एटलास सेंटूर नामक रॉकेट में किया गया था। 28 अक्टूबर 2006 को तमिलनाडु के महेंद्रगिरी में पूर्ण निम्न ताप क्रायोजेनिक अवस्था का भारत ने सफल परीक्षण किया था। और 5 जनवरी 2014 को भारतीय अंतरिक्ष संगठन इसरो ने भारी उपग्रह के प्रक्षेपण की क्रायोजेनिक तकनीक विकसित कर G S L V D five cryogenic engine को सफलतापूर्वक प्रक्षेपित किया था। और भारत के क्रायोजेनिक तकनीक का सफल परीक्षण करने वाला छठा देश बन गया। भारत से पूरा आप देखेंगे तो अमेरिका के पास, रूस, चीन, जापान, फ्रांस के पास ये तकनीक थी। ठीक है, अब बात करते हैं भारतीय परमाणु अनुसंधान। तो आप देखेंगे डॉक्टर होमी जे भाभा की अध्यक्षता में 10 अगस्त 1948 को परमाणु ऊर्जा आयोग की स्थापना के साथ ही परमाणु ऊर्जा अनुसंधान की भारतीय यात्रा यात्रा आरंभ हुई। तो डॉक्टर होमी जे भाभा को एक तरह से भारतीय परमाणु अनुसंधान का पिता भी कहते हैं। भारत के प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में परमाणु ऊर्जा कार्यक्रमों के कार्यान्वयन हेतु अगस्त उन्नीस सौ चौवन में परमाणु ऊर्जा विभाग की स्थापना हुई थी। कब? उन्नीस सौ चौवन में। परमाणु ऊर्जा के सभी कार्यक्रम प्रधानमंत्री के तत्वाधान में किए जाते हैं। परमाणविक ऊर्जा विभाग प्रधानमंत्री कार्यालय के प्रशासन के अधीन आता है, क्योंकि महत्वपूर्ण विभाग है।
परमाणु अनुसंधान एवं विकास के प्रमुख केंद्र भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र, ये ट्राम्बे मुंबई में स्थापित। परमाणु भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र बाराक जिसे कहते हैं आपको बराक बारक परमाणु विज्ञान और समृद्ध क्षेत्र में कार्यरत देश का प्रमुख अनुसंधान केंद्र है। बारक परमाणु विद्युत कार्यक्रम तथा उद्योग एवं खनिज क्षेत्र की इकाइयों अनुसंधान एवं विकास में सहायता प्रदान करता है। इस केंद्र ने उद्योग, औषधि तथा कृषि क्षेत्र में रेडियो आइसोटोप के चिकित्सीय उपयोगों सहित परमाणु ऊर्जा के शांतिपूर्ण कार्यों में उपयोग की प्रौद्योगिकी का विकास किया है। प्रायोगिक रिएक्टरों को जीरो पावर रिएक्टर भी कहते हैं, क्योंकि इसका इस्तेमाल ऊर्जा प्राप्ति के अपेक्षा की अपेक्षा नाभिकीय अनुसंधान के लिए खास तौर से किया जाता है। कनाडा के सहयोग से वार्क में स्थापित साइरस तापीय रिएक्टर का मुख्य उद्देश्य रेडियो आइसोटोप का उत्पादन, उनके प्रयोग को प्रोत्साहन करना है। ध्रुव ध्रुव अनुसंधान रिएक्टर में रेडियो आइसोटोप तैयार करने के साथ साथ परमाणु प्रौद्योगिकी एवं पदार्थों में शोध पर कार्य करना कार्य किया जाता है। ये भी आप लोग याद रखिएगा। बरक के परमाणु रिएक्टर रिएक्टर निर्माण वर्ष और क्षमता। अप्सरा ये उन्नीस सौ छप्पन में एक मेगावाट इसकी क्षमता है। साइरस 1960 में 40 मेगावाट और जर्लिना 1961 में जीरो जीरो, पूर्णिमा फर्स्ट उन्नीस सौ बहत्तर में जीरो जीरो, पूर्णिमा सेकंड उन्नीस सौ चौरासी में जीरो जीरो, ध्रुव उन्नीस सौ पचासी में सौ मेगावाट, पूर्णिमा थर्ड उन्नीस सौ नब्बे में जीरो जीरो। इंदिरा गांधी परमाणु अनुसंधान केंद्र के बारे में भी सुनते होंगे, आई जी सी ए आर। वर्ष उन्नीस सौ इकहत्तर में कलपक्कम तमिलनाडु में इस केंद्र की स्थापना की गई थी और इस केंद्र का प्रमुख कार्य फास्ट ब्रीडर रिएक्टर के संबंध में अनुसंधान एवं विकास करना है। और इस केंद्र में अगर आप देखें तो इस केंद्र में स्थित फास्ट ब्रीडर टेस्ट रिएक्टर विश्व में अपनी तरह का पहला रिएक्टर है जो प्लूटोनियम यूरेनियम मिश्रित कार्बाइड ईंधन को काम में लाता है। फास्ट ब्रीडर टेस्ट रिएक्टर की कुछ विशेषताएं भी हैं। इसमें श्रृंखला इसमें श्रृंखला अभिक्रिया को तीव्र न्यूट्रॉनों के माध्यम से निरंतर जारी रखा जाता है। ताप रिएक्टर की अपेक्षा इसमें विखंडित न्यूट्रॉनों की संख्या अत्यधिक होती है। दूसरी विशेषता है कि फास्ट ब्रीडर टेस्ट रिएक्टर में प्राकृतिक यूरेनियम के प्रयोग ताप रिएक्टर की अपेक्षा 60 से 70 गुना ज़्यादा होती है। इसमें रेडियोधर्मिता का उत्सर्जन अल्प मात्रा में होता है। इसमें शीतलक के रूप में सोडियम का प्रयोग किया जाता है, जबकि ताप रिएक्टर में जल के जल का। फास्ट फीडर टेस्ट रिएक्टर की रूपरेखा फ्रांस के रैपसोडी रिएक्टर पर आधारित है। यहाँ भी कुछ पॉइंट है, इन्हें भी देखिए देख लीजिए। कामिनी कामिनी संक्षिप्त रूप है कलपक्कम मिनी रिएक्टर का। कामिनी ने 17 सितंबर उन्नीस सौ संतानवे को काम करना शुरू किया था। इस रिएक्टर का महत्व इस बात को लेकर है कि जहां अन्य प्रायोगिक रिएक्टरों में ईंधन के रूप में यूरेनियम और या प्लूटोनियम का उपयोग किया जाता है, वहीं कामिनी थोरियम 31 का उपयोग ईंधन के रूप में करेगा और कामिनी थोरियम यूरेनियम 233 ईंधन चक्र का उपयोग करने वाला विश्व का प्रथम रिएक्टर है। और इस रिएक्टर का उपयोग अनुसंधान के अतिरिक्त अपराधियों को पकड़ने में भी किया जाएगा, क्योंकि इसके द्वारा फिंगरप्रिंटों का मिलान करना बड़ा सरल हो जाएगा।
ठीक है। उच्च प्रौद्योगिकी केंद्र उन्नीस सौ चौरासी में इंदौर में स्थापित उच्च प्रौद्योगिकी केंद्र का मुख्य कार्य लेजर और त्वरकों के क्षेत्र में प्रौद्योगिकी का विकास करना है। तो इसे भी याद रखिएगा, क्या रखिएगा, याद रखिएगा। और क्या कर सकते हैं। फिर आप देखेंगे कि लेजर अक्षर समूह अक्षर समूह का निर्माण light amplification by stimulated emission of radiation के संक्षिप्तीकरण से हुआ है, जिसका अर्थ होता है कि विकिरण उत्सर्जन के द्वारा प्रकाश का प्रवर्धन। लेजर एक ऐसी युक्ति है जिसकी विकिरण ऊर्जा के उत्सर्जन के द्वारा एक वर्णी प्रकाश प्राप्त किया जाता है। लेजर की खोज अमेरिका की हेजेज प्रयोगशाला में थियोडोर मेमेन के द्वारा 1960 में की गई थी। उन्नीस सौ चौंसठ में बार्क ने गैलियम आर्सेनिक अर्धचालक लेजर का निर्माण किया था। फिर आप देखेंगे परिवर्तनीय ऊर्जा साइक्लो साइक्लोट्रॉन केंद्र VECC, यह केंद्र परमाणु भौतिकी, परमाणु रसायन शास्त्र, विभिन्न उद्योगों के लिए रेडियो समस्थानिकों के उत्पादन रिएक्टरों को विभिन्न स्तरों से होने वाली क्षति के उच्च अध्ययन का राष्ट्रीय केंद्र है। इसका मुख्यालय कोलकाता में आपको देखने को मिलेगा। पश्चिम बंगाल की राजधानी है ना कोलकाता। परमाणु ऊर्जा विभाग की अन्य प्रमुख इकाइयां, इस संस्थान के नाम हो गए स्थिति। परमाणु पदार्थ निदेशालय हैदराबाद में देखने को मिलेगा। गुरु गुरु जल बोर्ड ए मुंबई में, नाभिकीय ईंधन परिषद ए हैदराबाद में, भारतीय नाभिकीय ऊर्जा कॉरपोरेशन लिमिटेड मुंबई में, भारतीय यूरेनियम निगम लिमिटेड जादूगोड़ा में, भारतीय रेयर अर्थ लिमिटेड मुंबई में, विकिरण और आइसोटोप प्रौद्योगिकी बोर्ड ये मुंबई में देखने को मिलेगा। कहाँ? मुंबई में। परमाणु परीक्षण, इनसे भी क्वेश्चंस पूछा जाता है। सबसे पहले परमाणु परीक्षण कब हुआ था बताइए? 18 मई 1974 में पोखरण जैसलमेर राजस्थान में भारत ने स्वदेशी पहला परीक्षणीय परमाणु विस्फोट किया। और यह बम आप देखेंगे तो 12 किलो टन क्षमता का था। इसका कोड नाम था स्माइलिंग बुद्धा, स्माइलिंग बुद्धा। पहले परीक्षण के 24 साल सालों के बाद पोखरण में दूसरी बार 11 मई उन्नीस सौ अंठानवे में, 11 मई और 13 मई को उन्नीस सौ अंठानवे को परमाणु परीक्षण किया गया था, जिसमें शक्ति 98 नाम दिया गया था। एक बात और याद रखिए, पहली बार इंदिरा गांधी के समय हुआ, दूसरी बार अटल बिहारी वाजपेयी के समय। सब किलो टन, यानी कि उस समय हमारे प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी थी उन्नीस सौ चौहत्तर में, उन्नीस सौ अंठानवे में अटल बिहारी वाजपेयी। सब किलो टन अर्थात एक किलो टन से कम विस्फोट का सबसे बड़ा लाभ यह है कि यदि भारत ने समग्र परमाणु परीक्षण निषेध संधि यानी कि CTBT पर हस्ताक्षर कर भी दिए तो इस विस्फोट तकनीक के माध्यम के बाद प्रयोगशाला में भी परीक्षणों को जारी रखा जा सकता है।
शक्ति अंठानवे योजना के सफलता का श्रेय तीन वैज्ञानिकों को संयुक्त रूप से जाता है, आर चिदम्बरम को, एपीजे अब्दुल कलाम साहब को, अनिल काकोदकर को। इन तीन नाम को भी याद रखिए। उन्नीस सौ चौहत्तर के परमाणु परीक्षण में मात्र प्लूट प्लूटोनिक ईंधन का उपयोग हुआ था, जबकि उन्नीस सौ अंठानवे में परशोषित यूरेनियम से लेकर ट्रिटियम, ड्यूटेरियम तक का उपयोग हुआ था। ट्रिटियम इंजन ईंधन परमाणु ऊर्जा रिएक्टरों में प्रयोग में लाए जाने वाले भारी ज, भारी जल से प्राप्त किया जाता है। शक्ति अंठानवे के अंतर्गत परमाणु परीक्षण की बात करें तो 11 मई उन्नीस सौ अंठानवे को थर्मोन्यूक्लियर ये सैंतालीस किलोटन का था, तैंतालीस किलोटन का था। 11 मई उन्नीस सौ अंठानवे को विखंडन ये आप देखेंगे कि 15 किलोटन का था। 11 मई उन्नीस सौ अंठानवे को लो यील्ड ये जीरो दशमलव दो किलोटन का था। 13 मई उन्नीस सौ अंठानवे को लो यील्ड ये जीरो दशमलव तीन किलोटन का था। 13 मई उन्नीस सौ अंठानवे को लो यील्ड जीरो दशमलव पाँच किलोटन का था। संयुक्त राज्य अमेरिका ने जुलाई 1945 में पहला नाभिकीय विस्फोट राइट सैंडर्स में किया था। तो आप समझिए कि जो काम वो लोग 1945 में कह दे रहे हैं वो हमारा उन्नीस सौ अंठानवे में जाके हो रहा है, उन्नीस सौ चौहत्तर में जाके हो रहा है। तो हम लोग इतने पिछड़े हुए हैं। भारत के परमाणु विद्युत गृह परमाणु विद्युत उत्पादन के प्रबंधन के लिए उन्नीस सौ सतासी में भारतीय परमाणु विद्युत निगम लिमिटेड की स्थापना की गई। तारापुर परमाणु विद्युत गृह संयुक्त राज्य अमेरिका की सहायता से स्थापित भारत का पहला परमाणु विद्युत संयंत्र है। कौन सा? तारापुर। और अमेरिका यहाँ अमेरिका से आयातित व संवर्धित यूरेनियम का ईंधन के रूप में प्रयोग होता है। इस विद्युत गृह के लिए आवश्यक ईंधन की आपूर्ति अंतिम समय तक संयुक्त राज्य अमेरिका द्वारा की जाएगी। रावत भाटा परमाणु विद्युत केंद्र प्रारंभ में कनाडा के सहयोग से शुरू हुआ था, बाद में यह परियोजना स्वदेशी तकनीक से पूरी पूरी की गई। वर्तमान में यह भारत का सबसे बड़ा न्यूक्लियर पार्क है। ये भारत के परमाणु विद्युत गृह, ये परमाणु विद्युत गृह हो गया, स्थिति हो गया, निर्माण हो गया, क्षमता, ठीक है, मेगावाट में। तारापुर परमाणु विद्युत गृह एक और दो ये महाराष्ट्र में देखने को मिलेगा। उन्नीस सौ बहत्तर में इसका निर्माण हुआ था, तीन सौ बीस मेगावाट इसकी क्षमता है। राजस्थान परमाणु विद्युत गृह एक, दो और विद्युत गृह तीन, ये रावत भाटा राजस्थान में देखने को मिलेगा उन्नीस सौ इकहत्तर में, और उन्नीस सौ बहत्तर में दो और विद्युत गृह ये तीन आपका उन्नीस सौ निन्यानवे में। दो से आप देखेंगे 440 मेगावाट और तीसरे से आप देखेंगे 230, 220 मेगावाट क्षमता है। मद्रास परमाणु विद्युत केंद्र गृह एक और दो कलपक्कम तमिलनाडु में उन्नीस सौ तिरासी में बना था, 470 मेगावाट है। नरौरा परमाणु विद्युत गृह एक और दो बुलंदशहर उत्तर प्रदेश में देखने को मिलेगा उन्नीस सौ इक्यानवे में 470 इसका मेगावाट क्षमता। काकरापार परमाणु विद्युत गृह एक दो सूरत गुजरात में उन्नीस सौ तिरानवे में 220 मेगावाट इसकी क्षमता है। कैगा परमाणु विद्युत गृह एक और दो कर्नाटक में उन्नीस सौ निन्यानवे में 440 इसकी क्षमता रखी गई है। निर्माणाधीन है काकरापार परमाणु विद्युत गृह तीन भी है सूरत में गुजरात में, ये आप देखिए 440 माना जाता है इसका मेगावाट क्षमता। राजस्थान परमाणु विद्युत गृह चार रावत भाटा राजस्थान में इसका भी 440।
कोडनकुलम परमाणु विद्युत गृह एक और दो कन्याकुमारी तमिलनाडु में 2000 मेगावाट इसकी मानी जा रही क्षमता। निर्माण हेतु संस्कृति तारापुर परमाणु विद्युत गृह तीन और चार महाराष्ट्र में 1000 मेगावाट इसकी क्षमता अनुमान लगाया जा रहा है। राजस्थान परमाणु विद्युत गृह पाँच छः सात आठ रावतभाटा राजस्थान में 2000 मेगावाट इसकी मानी जा रही है। विश्व का पहला परमाणु बिजली घर रूस में स्थापित किया गया था, दूसरा यूएसए में। तो रूस और यूएसए आगे ही रहे हैं। भारतीय रक्षा प्रौद्योगिकी को भी देख लीजिए। रक्षा क्षेत्र में अनुसंधान विकास के लिए रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन की स्थापना उन्नीस सौ अंठानवे में की गई थी। कब? डीआरडीओ सुना है आप लोगों ने? इसकी स्थापना उन्नीस सौ अंठानवे में। इस समय से कुछ अन्य प्रौद्योगिकी संस्थानों के साथ मिलाकर स्थापित किया गया था। 1980 में आप देखेंगे स्वतंत्र रक्षा अनुसंधान एवं विकास विभाग को गठित किया गया। रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन के प्रमुख एवं महानिदेशक रक्षा मंत्री के वैज्ञानिक सलाहकार होते हैं। इस संगठन का मुख्यालय नई दिल्ली में है। रक्षा उत्पादन विभाग और रक्षा आपूर्ति विभाग का उन्नीस सौ चौरासी में विलय करके रक्षा उत्पादन आपूर्ति विभाग की स्थापना की गई। भारतीय प्रक्षेपास्त्र कार्यक्रम, भारत की, की तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने जुलाई उन्नीस सौ तिरासी में समेकित निदेशक प्रक्षेपास्त्र विकास कार्यक्रम की नींव रखी। इस कार्यक्रम के संचालन का दायित्व रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन डीआरडीओ को सौंपा गया था। और इस कार्यक्रम के अंतर्गत विकसित प्रक्षेपास्त्र का संक्षिप्त विवरण है। यहाँ पृथ्वी, सबसे पहले पृथ्वी या जमीन से जमीन, ये भी याद रखिएगा, ये जमीन से जमीन पर मार करने वाला कम दूरी का बैलिस्टिक प्रक्षेपास्त्र है। और पृथ्वी प्रक्षेपास्त्र का प्रथम परीक्षण फरवरी 1988 को चांदीपुर अंतरिक्ष परीक्षण केंद्र में किया गया था। पृथ्वी की न्यूनतम मारक क्षमता 40 किलोमीटर है और अधिकतम इसकी 250 है। त्रिशूल कम दूरी की जमीन से हवा में, ये पृथ्वी जमीन से जमीन में और जमीन से हवा में मार करने वाला प्रक्षेपास्त्र है। इसकी मारक क्षमता 500 मीटर से लेकर 9 किलोमीटर तक या मेक 2 की गति से निशाने पर को भेद सकता है। आकाश या जमीन से हवा में, ये भी जमीन से हवा में मार करने वाला मध्यम दूरी का बहुलक्षीय प्रक्षेपास्त्र है। इसकी मारक क्षमता 25 किलोमीटर है। आकाश पहली ऐसी भारतीय प्रक्षेपास्त्र है जिसमें प्रणोदक में राज राम से जेट सिद्धांतों का प्रयोग किया गया और इसकी तकनीक को दृष्टिगत करते हुए इसकी तुलना अमेरिकी इसकी तुलना अमेरिकी पेट्रियट मिसाइल से की जा सकती है। यह परंपरागत एवं परमाणु आयुध को ढोने की क्षमता रखता है और इसे मोबाइल लॉन्चर से भी छोड़ा जा सकता है। अग्नि अग्नि श्रेणी में पांच प्रक्षेपास्त्र हैं, अग्नि फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर और फिफ्थ, फाइव। अग्नि जमीन से जमीन पर मार करने वाली मध्यम दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल है। अग्नि थर्ड की मारक क्षमता ये 3000 किलोमीटर से अधिक है और इसे 5000 किलोमीटर तक बढ़ाया जा सकता है। पनडुब्बी से छोड़ी जाने वाली अग्नि तीन एस एल का विकास भी किया जा रहा है। अग्नि तीन को पाकिस्तान की हल हत्फ तीन और इजराइल की जेरिको सेकंड की श्रेणी में रखा जाता है। अग्नि तीन परंपरागत तथा परमाणु दोनों प्रकार के विस्फोटकों को ले जाने की क्षमता रखता है। भारत 15 नवंबर 2011 को इंटरमीडिएट बैलिस्टिक मिसाइल अग्नि फोर का उड़ीसा के हीलर द्वीप से सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। यह प्रक्षेपास्त्र आप देखेंगे पैंतीस सौ किलोमीटर तक मार करने में सक्षम है। इसमें ठोस प्रणोदक के दो चरण और एक पेलोड। इसमें दो स्तरीय हथियारों पर हथियार प्रणाली है जो ठोस प्रणोदक से चलती है। यह जमीन से जमीन पर मार करने वाली मिसाइल परमाणु हथियार ले जाने में सक्षम है। भारत द्वारा 19 अप्रैल 2012 को अग्नि फाइव का सफल परीक्षण किया गया। इस परीक्षण के साथ भारत भी अंतर महाद्वीपीय पीछे प्राक्षेपिक प्रक्षेपास्त्र क्लब में शामिल हो गया, जिसमें अब तक केवल पांच सदस्य राष्ट्र थे, अमेरिका, रूस, चीन और फ्रांस, यूनाइटेड किंगडम। अब भारत भी शामिल हो गया। हालांकि 5500 किलोमीटर से अधिक मारक दूरी की भी आईसीबीएम श्रेणी में माना जाता है, लेकिन अग्नि फाइव की मारक दूरी इस अंतर्राष्ट्रीय मापदंड से 500 किलोमीटर कम है। अग्नि फाइव की जद में बीजिंग और शंघाई सहित अधिकांश चीन, पाकिस्तान, दक्षिण एशिया और यूरोप, अफ्रीका के कुछ हिस्से आते हैं। अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया अग्नि फाइव की सीमा से बाहर हैं। अगर हमें ये मिसाइल छोड़नी है तो आप देखिए अमेरिका तक नहीं पहुंच पाएगी, ऑस्ट्रेलिया तक नहीं पहुंच जाएगी, लेकिन चाइना के बीजिंग और शंघाई क्षेत्र को भी कवर कर लेगी, पाकिस्तान को भी कवर कर लेगी। इसमें सैटेलाइट प्रक्षेपण की क्षमता, इसमें अनेक छोटे छोटे मिसाइलों को छोड़ा जा सकता है। अग्नि फाइव सैटेलाइट रोधी मिसाइल है। मिसाइल कहने का मतलब है कि आप देखिए यहाँ से उसमें रखेंगे या विस्फोटक सामान और वहाँ पटक देंगे, फेंक देंगे। नांग, यह टैंक रोधी निदेशक प्रक्षेपास्त्र है। इसकी मारक क्षमता चार किलोग्राम है, किलोमीटर है। इसका प्रथम सफल परीक्षण नवंबर उन्नीस सौ नब्बे में किया गया था और इसे दागो और भूलो जाओ टैंक रोधी प्रक्षेपास्त्र भी कहा जाता है, क्योंकि इसे एक बार दागे जाने के पश्चात पुनः निर्देशित करने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। रक्षा उत्पादन और आपूर्ति विभाग से जुड़े सार्वजनिक संस्थान हो गए, संस्थान हो गए मुख्यालय, स्थापना वर्ष। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड बेंगलुरु में इसका मुख्यालय उन्नीस सौ चौंसठ में इसकी स्थापना हुई थी। भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड बेंगलुरु में देखने को मिलेगा, उन्नीस सौ चौवन में इसकी स्थापना हुई थी। भारत अर्थ मूवर्स लिमिटेड बेंगलुरु में देखने को मिलेगा, उन्नीस सौ चौंसठ में इसकी स्थापना हुई थी। मझगांव डाक लिमिटेड मुंबई में देखने को मिलेगा, उन्नीस सौ साठ में इसकी स्थापना हुई थी। Goa shipyard limited Vasco da Gama में देखने को, भारत डायनामिक्स लिमिटेड हैदराबाद में उन्नीस सौ सत्तर में, मिश्र धातु निगम लिमिटेड हैदराबाद में उन्नीस सौ तिहत्तर में, garden reach workshop limited Calcutta में उन्नीस सौ चौंतीस में इसकी स्थापना की गई थी। कब? उन्नीस सौ चौंतीस में। कुछ अन्य भारतीय प्रक्षेपास्त्र हैं, इन्हें भी देख लीजिए आप लोग, इनसे भी क्या रहता है, कई बार क्वेश्चंस आपका पूछ लेता है। तो इसमें आप देखें तो धनुष, यह जमीन से जमीन पर मार करने वाले प्रक्षेपास्त्रों में शामिल है। यह पृथ्वी प्रक्षेपास्त्र का ही नौसैनिक रूपांतरण है। इसकी मारक क्षमता अगर आप देखें तो 150 किलोमीटर तथा इस पर लगभग 500 किलोग्राम आयु प्रक्षेपित किया जा सकता है।
सागरिका, यह सबमरीन लॉन्च बैलिस्टिक मिसाइल है। समुद्र के भीतर से इसका पहला परीक्षण फरवरी 2008 में किया गया था। यह परंपरागत एवं परमाणु दोनों की ही तरह के आयुध ले जाने में सक्षम है और इसे रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन के द्वारा तैयार किया गया। भारत ऐसा पांचवा देश है जिसने जिसके पास पनडुब्बी से बैलिस्टिक मिसाइल दागने की क्षमता है। चार देश यूएसए, फ्रांस, रूस और चीन। इसके बाद भारत पांचवें नंबर पर। अस्त्र या मध्यम दूरी का हवा से हवा में मार करने वाले करने वाला और स्वदेशी तकनीक से विकसित प्रक्षेपास्त्र है। इसकी मारक क्षमता 10 से 25 किलोमीटर है। यह भारत का प्रथम हवा से हवा में मार करने वाला प्रक्षेपास्त्र है। ब्रह्मोस यह भारत एवं रूस की संयुक्त परियोजनाओं के तहत विकसित किया जाने वाला प्रक्षेपास्त्र है। इसका नाम ब्रह्मोस भारत की नदी जो ब्रह्मपुत्र है ना, ब्रह्मपुत्र की वराह और रूस की नदी है मस्का मस्कावा, इसके मोस से मिलकर बना है। यह सतह से सतह पर मार करने वाला मध्यम दूरी की सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है। इसका प्रथम सफल परीक्षण जून 2001 में किया गया था। इसका तीसरा सफल परीक्षण मार्च 2019 में 2009 में किया गया। यह भी दागो और भूलो भूल जाओ की पद्धति पर ही विकसित किया गया है। इस इस क्रूज मिसाइल को जून 2007 में भारतीय थल सेना में सम्मिलित किया गया। लगभग 290 किलोमीटर तक 100 किलो 200 किलोग्राम वजनी परमाणु बम ले जाने में सक्षम ब्रह्मोस ध्वनि की लगभग तीन गुना तेज गति से चलता है। फिर आप देखेंगे प्रदुम यह प्रक्षेपास्त्र दुश्मन के प्रक्षेपास्त्र को हवा में बहुत ही कम दूरी पर मार गिराने में सहायक है। यह एक इंटरसेप्टर प्रक्षेपास्त्र है। भारत ने स्वदेश निर्मित एडवांस एयर डिफेंस मिसाइल का परीक्षण उड़ीसा के पूर्वी तट पर स्थित एकीकृत परीक्षण रेंज से 6 दिसंबर 2007 को किया था। बैलिस्टिक मिसाइल, बैलिस्टिक से आशय ऐसे प्रक्षेपण से है जिसमें किसी वस्तु की विक्षेपित करने में आवश्यक बल लगाया जाए, किंतु जमीन पर स्थित लक्ष्य पर गिरने के लिए उसे गुरुत्वाकर्षण के सहारे छोड़ दिया जाए। क्रूज मिसाइल, इस सैनिकों की मिसाइल अपने लक्ष्य को खोजकर प्रहार करती है। आप समझ रहे हैं कि बहुत खतरनाक तकनीक विकसित हो चुकी है अब। हम भी तकनीक में पीछे नहीं रह रहे अब। योद्धक टैंक अर्जुन, इसका विकास रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन द्वारा किया गया। इस योद्धक टैंक की गति अधिकतम 70 किलोमीटर प्रति घंटा तक हो सकती है। यह रात के अंधेरे में भी काम कर सकता है। इस टैंक में लगा एक विशेष प्रकार का फिल्टर जवानों को जहरीली गैसों और विकिरण प्रभाव से रक्षा करता है। इस फिल्टर का निर्माण बार्क ने किया है और अर्जुन टैंक को विधिवत रूप से भारतीय ने भारतीय सेना में शामिल कर लिया गया है। टी नब्बे एस भीष्म टैंक, इसका निर्माण चेन्नई के समीप आवडी टैंक कारखाने में किया गया। यह चार किलोमीटर के दायरे में प्रक्षेपास्त्र दाग सकता है। यह दुश्मन की प्रक्षेपास्त्र से स्वयं को बचाने की क्षमता भी रखता है तथा जमीन में बिछाई गई बारूदी सुरंगों से भी अपनी रक्षा करने में सक्षम बनाता है।
हल्के लड़ाकू विमान तेजस, यह स्वदेश निर्मित प्रथम हल्का लड़ाकू विमान है। इसका विकास हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की महत्वपूर्ण भूमिका रही है इसमें। इसने अभी जे ई जी ई चार सौ चार अमेरिकी कंपनी जनरल इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉनिक का इंजन लगा लगा है, जिसे भविष्य में स्वदेश निर्मित कावेरी इंजन लगाकर हटाया जाएगा। विश्व के सबसे कम वजन वाले बहुआयामी सुपरसोनिक लड़ाकू विमान 600 किलोमीटर प्रति घंटे से उड़ान भरती है। हवा से हवा में और हवा से धरती और हवा से समुद्र में मार करने में सक्षम रहती है। पायलट रहित प्रशिक्षण विमान निशांत, यह स्वदेश तकनीक से निर्मित पायलट रहित प्रशिक्षण विमान है। इसे जमीन से 160 किलोमीटर के दायरे में नियंत्रित किया जा सकता है। इस विमान का मुख्य उद्देश्य युद्ध क्षेत्र में पर्यवेक्षक और टोहे लेने की भूमिकाओं का निर्वाह करना है। पायलट रहित विमान लक्ष्य, इसका विकास रक्षा अनुसंधान और एवं विकास संगठन के द्वारा किया गया। इसका प्रयोग जमीन से वायु तथा वायु से वायु में मार करने वाले प्रक्षेपास्त्रों से तोपों से निशाना लगाने के लिए पीछे पीछे प्रशिक्षण से देने हेतु एक लक्ष्य को रूप में लक्ष्य के रूप में प्रयोग किया जाता है। यह जेट इंजन से चलता है और 10 बार प्रयोग में लाया जा सकता है। 100 किलोमीटर के दायरे में इसे रिमोट से नियंत्रित किया जा सकता है। इसका प्रयोग तीन सेनाओं द्वारा तीनों सेनाओं द्वारा किया जा रहा है। फिर देखेंगे एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर ध्रुव, इसे डीआरडीओ के द्वारा विकसित किया गया। अधिकतम 250 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से उड़ना उड़ान भरने वाला यह हेलीकॉप्टर चार घंटे तक आकाश में रहकर अस्सी किलो आठ सौ किलोमीटर की दूरी तय कर सकता है। यह दो इंजन वाला हेलीकॉप्टर जिसमें दो चालकों सहित चौदह व्यक्तियों को ले जाया जा सकता है। एक है आपका I L अठहत्तर, यह आसमान में उड़ान के दौरान ही लड़ाकू विमानों में ईंधन भरने का प्रथम विमान है, जिसे भारत ने मार्च 2003 में उज्बेकिस्तान से प्राप्त किया था। और इस विमान में 35 टन विमान की ईंधन के भंडारण की सुविधा है। आगरा के वायु सैनिक अड्डे पर तीन विमानों को रखने की विशेष व्यवस्था है। काली पाँच हज़ार काली पाँच हज़ार का विकास बार्क द्वारा किया गया। यह एक शक्तिशाली भीम बीम अस्त्र है जिसमें कई गीगावाट शक्ति के माइक्रोवेव तरंगें उत्सर्जित होती हैं, जो शत्रु के विमानों और प्रक्षेपास्त्रों पर लक्षित करने पर उनकी इलेक्ट्रॉनिक प्रणालियों और कंप्यूटर चिप्स को समाप्त करके उन्हें ध्वस्त करने में सक्षम है। पिनाका यह मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चर है। स्वदेश तकनीक से डीआरडीओ द्वारा विकसित इस रॉकेट पीछे प्रक्षेपक को ए आर डी ई पुणे में निर्मित किया गया है तथा इसका नाम भगवान शंकर के धनुष पिनाक के नाम पर रखा पर पिनाका रखा गया है। इसके द्वारा मात्र 40 सेकंड में ही सौ से सौ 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 किलोग्राम वजन के एक के बाद एक बारह रॉकेट प्रक्षेपित किए जा सकते हैं, जो कम से कम सात और अधिक से अधिक उनतालीस किलोमीटर दूर तक दुश्मन के खेमे की तबाही मचा सकते हैं।
आप समझ रहे हैं कि हम लोग कम नहीं हैं। कुछ स्टील्थ प्रौद्योगिकी, स्टील्थ वायुयान और स्टील्थ जहाज का विकास स्टील्थ प्रविधि पर आधारित है और यह तकनीक तकनीक सैन्य युक्तियों का एक पहलू है। इस तकनीक के द्वारा वायुयान, जहाज और पनडुब्बियों, मिसाइल और उपग्रहों को रडार, इंफ्रारेड इंफ्रारेड और सोनार अन्य खोजी पद्धतियों की पहुंच से आदर्श बनाया जाता है। और इस तकनीक का विकास द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान जर्मनी ने किया था। हॉर्टन हो दो सौ उनतीस को प्रथम स्टील्थ एयरक्राफ्ट कहा जाता है। संयुक्त राज्य अमेरिका के सुप्रसिद्ध आधुनिक स्टील्थ वायुयान में एफ एक सौ सत्रह Night Hawk, the B two Spirit, the F twenty two Raptor और एफ पैंतीस लाइटिंग सेकंड शामिल हैं। इसमें रडार का एंटीना प्रतिबिंब के आने का समय मापता है और यह वो सूचना के आधार पर बताता है कि वस्तु कितनी दूरी पर है। मानव रहित मानव रहित वायुयान ड्रोन्स, ये ऐसे वायुयान होते हैं जिन्हें ज़मीन से नियंत्रित किया जा सकता है या जो पूर्व नियोजित मिशन का मिशन का अनुसरण करते हुए स्वायत्त रूप से संचालित होते हैं। ड्रोन्स मुख्य रूप से दो वर्गों में बांट होते हैं, एक वो जिन्हें निगरानी के उद्देश्य से बनाया जाता है और दूसरे वे जो मिसाइल एवं बम से सुसज्जित होते हैं। ये सैन्य वायुयानों से काफ़ी सस्ते होते हैं और रिमोट कंट्रोल द्वारा उड़ाए जाते हैं और फ्लाइट कर्मी को कोई खतरा नहीं होता है। ड्रोन के संचालन में एक व्यक्ति ड्रोन को उड़ाता है, दूसरा कैमरे और संवेदकों का संचालन एवं निगरानी करता है और तीसरा व्यक्ति युद्ध क्षेत्र में सैनिकों और कर्मियों के साथ संपर्क में बना रहता है। शास्त्रों से शस्त्रों से सुसज्जित ड्रोन का इस्तेमाल पहली बार बाल, बाल्कन युद्ध में किया गया, लेकिन इनके इस्तेमाल में आशातीत वृद्धि अफगानिस्तान, इराक और पाकिस्तान में हुई। ब्रिटेन के पास कई प्रकार के निगरानी ड्रोन हैं, विशेष रूप से वॉच कीपर, जिसे इजरायली कंपनी एविट और ब्रिटेन की थेल्स द्वारा संयुक्त रूप से बनाया गया है। वैज्ञानिक तथा औद्योगिक अनुसंधान परिषद के अध्यक्ष भारत के प्रधानमंत्री होते हैं। इसकी स्थापना 1942 में हुई थी। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र की स्थापना तिरुवनंतपुरम थुम्बा गांव में उन्नीस सौ तिरसठ में हुई थी। इस स्थान का चुनाव करने का प्रमुख कारण यह था कि यह केंद्र भूचुंबकीय विषुवत रेखा पर स्थित है। पृथ्वी पश्चिम से पूर्व की ओर घूर्णन करती है, इसी कारण लाभ उठाने के लिए कृत्रिम उपग्रहों को पश्चिमी दिशा से पूर्वी दिशा में प्रक्षेपित किया जाता है। परख नली परख नली शिशु के मामले में निषेचन परख नली के अंदर होता है। इसके बाद भ्रूण को माता के गर्भ में रखा जाता है। 25 जुलाई 1978 को ग्रेट ब्रिटेन में श्रीमती लेस्ली ब्राउन ने विश्व की प्रथम परखनली शिशु लुइस ब्राउन को जन्म दिया और भारत में जन्म लेने वाला प्रथम परखनली शिशु विवादित है। डॉक्टर सुभाष मुखोपाध्याय की देखरेख में कानू कानूपिया ने प्रथम परखनली बेबी दुर्गा का जन्म 3 अक्टूबर 1978 को दिया था, जिसे उस समय स्वीकृति नहीं मिली। और 16 अगस्त 1986 को मुंबई के केईएम अस्पताल में इंदिरा हिंदुजा के देखरेख में भारत के दूसरे परखनली शिशु हर्षा का जन्म हुआ था। मुखोपाध्याय के साथ हुए विवाद के कारण कुछ रिकॉर्ड हर्षा को भारत का प्रथम परखनली शिशु कहते हैं।
इयान विलमुट, जो रॉज रॉजलिंग इंस्टीट्यूट इंस्टीट्यूट स्कॉटलैंड के वैज्ञानिकों ने 5 जुलाई उन्नीस सौ छियानवे को सर्वप्रथम एक वयस्क भेड़ से कोशिका लेकर डॉली नामक क्लोन का निर्माण किया था। क्लोन का मतलब आप सोचिए कि बिल्कुल फोटो कॉपी एक तरह से, ठीक है। तो डोली थी पहली। और उन्नीस सौ तिरपन में सर्वप्रथम बाईपास सर्जरी का प्रयोग यूएसए में हुआ था। तीन दिसंबर उन्नीस सौ सड़सठ को हृदय का प्रथम प्रत्यारोपण दक्षिण अफ्रीका के डॉक्टर क्रिश्चियन बर्नार्ड ने किया था। कैप राउन की हॉस्पिटल ग्रोटसुर में यह ऑपरेशन हुआ था, जिसमें डेनियल डेनिस डारवेल नामक 25 वर्षीय महिला का हृदय तिरपन वर्षीय लेविस वानकी को प्रत्यारोपित किया गया था। अपर रूपांतरण एक प्रक्रिया जिसके द्वारा कैंसर कोशिकाओं में और अधिक विभाजन का सफलतापूर्वक संदावन किया जाता है। मौसम संबंधी परिवर्तनों के बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए हीलियम गैस से भरे गुब्बारे प्रयोग में लाए जाते हैं। किसी वस्तु के त्रिविमीय प्रतिरूप को अंकित तथा पुनरावृत्ति करने की तकनीक का नाम होलोग्राफी है। यह लेजर किरण द्वारा दी गई फोटोग्राफी है जिसमें वस्तु का चित्र त्रिआयामी हो जाता है। विज्ञान का क्षेत्र विज्ञान का क्षेत्र जो मानव एवं यंत्र के मध्य स्वचालन एवं संचार का अध्ययन करता है साइबरनेटिक्स कहलाता है। यह विज्ञान की आधुनिकतम शाखा है। इसकी परिकल्पना उन्नीस सौ उनचास में सर्वप्रथम नॉर्बर्ट वीनर ने की थी। इसे नियंत्रण का विज्ञान भी कहते हैं। उन्नीस उन्नीस दिसंबर 1945 को मुंबई में Tata Institute of Fundamental Research की स्थापना की गई थी। National school of design Pune में देखने को मिलेगा। न्यूट्रॉन बम, इस बम का की विस्फोट क्षमता तुलनात्मक रूप से कम होती है, लेकिन विकिरण क्षमता अधिक होती है। यह पृथ्वी एवं जल में रेडियोधर्मिता फैला देता है। टैंकों एवं बुलेट प्रूफ वाहनों को तहस नहस कर देता है। साल्टेड बम, ये नाभिकीय हथियारों के अनुकूल पदार्थों को बाल्ट वाल्ट एवं सोने के द्वारा साल्टेड बम तैयार किया जाता है। इसकी विशेषता है कि इसके द्वारा अधिक मात्रा में रेडियोधर्मी विकिरण फैलाया जा सकता है। माइक्रोवेव बम, माइक्रोवेव बम का आविष्कार अमेरिका द्वारा किया गया। इसके द्वारा इतनी तीव्र शक्ति की ऊर्जा उत्सर्जन होती है कि शत्रु के इलेक्ट्रॉनिक उपकरण और संचार प्रणाली ध्वस्त हो जाती। यहाँ तक कि वाहनों की इग्निशन प्रणालियाँ भी इसके द्वारा नष्ट हो सकती हैं। उल्लेखनीय है कि शत्रु की संचार प्रणाली को ध्वस्त करने वाले इन बमों से कोई जनहानि नहीं होती है। वैक्यूम बम, अमेरिका के रक्षा अनुसंधान वैज्ञानिकों ने ऐसी थर्मोबैरिक प्रणाली का सफल परीक्षण भी किया है, जिसके द्वारा रासायनिक एवं जैविकीय शस्त्रों के भंडारों पर अति उच्च तापमान सृजित करने उन्हें बेकार किया जा सकता है। इस प्रकार की शस्त्र प्रणाली को पहले वैक्यूम बम के नाम से जाना जाता है। एडमिरल गोर्शकोव एक विमान वाहक पोत है जिसे भारत भारत ने रूस से खरीदा। यह विमान वाहक पोत विराट का स्थान ग्रहण करेगा। यह हिंद महासागर में भारत की उपस्थिति को मजबूती प्रदान करेगा।
आईसी चिप्स सिलिकॉन की बनी होती है, ये कई बार पूछ लेता है। इसका निर्माण उन्नीस सौ अंठावन में जे एस किल्बी ने किया था। के कंप्यूटर जापान द्वारा विकसित सर्वाधिक तीव्रता से चलने वाला कंप्यूटर, इसकी गति देखें तो तीन आठ दशमलव तीन पेंटाफ्लॉप्स प्रति सेकंड है। सागा दो सौ बीस इसके द्वारा विकसित भारत का सर्वाधिक तेज गति से चलने वाला सुपर कंप्यूटर, जिसे दो मई दो हज़ार ग्यारह को विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र स्थित सतीश धवन सुपर कंप्यूटर प्रयोगशाला में स्थापित किया गया। ये आप देखिए कंपनी वोडाफोन यूनाइटेड किंगडम मुख्यालय हो गया कंपनी का। ये वोडाफोन यूनाइटेड किंगडम में, एडोब कैलिफोर्निया में, एडोब सिस्टम कैलिफोर्निया अमेरिका में, सैमसंग सियोल दक्षिण कोरिया में, हेवलेट पैकर्ड पाल्टो अमेरिका में, हिटाची चेओडा टोक्यो में, आईबीएम अरमांक अमेरिका में, सोनी मिनाटो जापान में, तोशिबा मिनाटो जापान में, पैनासोनिक कडोमा जापान में, डेल राउंड रॉक अमेरिका में, वालमार्ट अमेरिका में, नोकिया एस्पू फिनलैंड में, माइक्रोसॉफ्ट माइक्रोसॉफ्ट रेडमंड अमेरिका में, Apple Inc Cupertino America, Canon Inc Osaka Japan, Intel Santa Clara America, Fuji Film Tokyo Japan, Kodak Rochester America, Mitsubishi Tokyo Japan, Google Mountain View America, Yahoo Sunnyvale America, Acer Inc New Taipei Taiwan, Philips Amsterdam Netherland, Lenovo Beijing चीन। कोरोनोग्राफ कोरोनोग्राफ अंतरिक्ष में उठने वाले तूफानों की पूर्व पूर्व जानकारी उपलब्ध कराने वाला उपकरण कोरोनोग्राफ कहलाता है। इस उपकरण की सहायता से सूर्य में नौ बड़े तूफानों का पता लगाया जा गया है, जिन्हें कोरोनल मास इंजेक्शन कहा जाता है। पॉलीग्राफ झूठ प, झूठ पकड़ने वाली मशीन को पॉलीग्राफ कहते हैं। यह मशीन शरीर में होने वाली चार भौतिक गतिविधियों का एक साथ ग्राफ तैयार करता है। यह मशीन इस सिद्धांत पर आधारित है कि मनुष्य के दिमाग में जो कुछ होता है उसका प्रभाव भौतिक गतिविधियों पर अवश्य पड़ता है। फैक्स, इसका पूरा नाम फार अवे जेरोक्स है। इसके इससे एक स्थान से दूसरे स्थान पर जेरोक्स कॉपी भेजा जा सकता है। रेवा भारत की प्रथम बैटरी से चलने वाली कार है। रीएजेंट यह एक प्रकार का रसायन है जिसका उपयोग दूध में मिलावट कर पता लगाने हेतु किया जाता है। मिलावट का पता लगाने हेतु किया जाता है। इस रसायन की एक बूंद का प्रयोग करके मात्र कुछ सेकंड में यह पता चल जाता है कि दूध प्राकृतिक है या सिंथेटिक। सीडी स्टिप्स यह सरसों के तेल में बटर येलो की मिलावट की जांच के लिए विकसित एक तकनीक है। इस तकनीक के तहत मिलावट की जांच हेतु रासायनिक युक्त एक छोटे कागज पर एक बूंद तेल डालने के बाद यदि वह गुलाबी हो जाए तो तेल में बटर येलो की मिलावट की पुष्टि हो जाती है। सार्स रहस्यमय निमोनिया के रूप में चर्चित घातक बीमारी सार्स यानी कि सेवी, सेवियर एक्यूट रिस्पिरेटरी सिंड्रोम के विषाणु को पैरामिक्सो वायरस के रूप में चिन्हित किया गया, जो कोरो-, कोरोना वायरस परिवार से संबंधित है। इस रो-, इसके रोगी में निमोनिया जैसी लक्षण दिखा देते हैं। लगातार खांसी आने और सांस में तकलीफ बने रहने के कारण लोग व्यक्ति की डेथ हो, तक हो जाती है। नेवीरेपिन वैज्ञानिक ने एड्स ग्रस्त महिलाओं के गर्भस्थ शिशु को इस जानलेवा बीमारी से सुरक्षित रखने के लिए एक सस्ती दवा नेवीरेपिन का विकास किया है। इस दवा की मात्र दो खुराक से ही प्रतिवर्ष लाखों शिशुओं को एड्स बीमारी से बचाया जा सकता है। शिशु को यह दवा 18 माह की आयु तक दी जाती है। अमेरिकी, अमेरिकी बहुराष्ट्रीय कंपनी मोनोसांटो ने कृषि जगत में विकास के लिए कीट प्रतिरोधी क्षमता वाले कपास का बीज तैयार किया। इसने, इसने बेसिलस थोरिजिएनेसिस बीटी जीवाणुओं को इसके लिए कपास में अंतरित किया है। इसे बायोटेक्नोलॉजिकल रिसर्च की मदद से आलू, टमाटर और सरसों के कीट प्रतिरोधी बीज तैयार कर लिए गए हैं। तो इसे भी आप लोग याद रखिएगा। अब तकनीक बदल रही है, जमाना बदल रहा है, और इसीलिए कहते हैं कि आप भी अपडेट होते रहिए। हाइब्रिडोमा, हाइब्रिडोमा तकनीक का विकास 1975 में डॉक्टर मिल स्टोन कॉसलर और जर्मे द्वारा किया गया। इस तकनीक द्वारा एक क्लोनी प्रतिरक्षियों का वाणिज्यिक उत्पादन किया जाता है। टर्मिनेटर बीज जेनेटिक इंजीनियरों द्वारा तैयार किया गया ऐसा बीज है जिसके अंकुरण से पौधों को तो तैयार होते हैं, किंतु उनसे अंकु, अंग लक्षण बीज का उत्पादन नहीं होता है। इकोमार्क उन भारतीय उत्पादों को दिया जाता है जो पर्यावरण के अनुकूल हैं या भारत सरकार के पर्यावरण एवं वन मंत्रालय के द्वारा दिया जाता है Ecomark. Test tube baby तकनीक के जनक professor sir Robert Edward Edward थे, जिन्होंने कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय की एक प्रयोगशाला में 1968 में एक तकनीक का आविष्कार किया। उसके बाद 1978 में इनके निरंतर प्रयासों के फलस्वरूप ओल्ड हेड जनरल अस्पताल में लुइस ब्राउन नामक प्रथम टेस्ट ट्यूब बेबी का जन्म हुआ था। और इसके लिए एडवर्ड को 2010 में चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार भी से भी सम्मानित किया गया था। डॉक्टर द्वारा, डॉक्टरों द्वारा प्रयुक्त होने वाला स्टेथोस्कोप, जिसे आला भी कहते हैं, ध्वनि तरंगों के अध्यारोपण के सिद्धांत पर काम करता है। इस यंत्र के माध्यम से डॉक्टर हृदय और फेफड़ों के रोगों की पहचान करते हैं। भारतीय अंतरिक्ष प्रोग्रामों के कार्यान्वयन का सही कालानुक्रम इस तरह है। T E R L S programme 1974 में satellite instruction television experiment programme अगस्त 1975 में अमेरिकी उपग्रह ए टी एस सिक्स की सहायता से संचालित हुआ। Satellite telecommunication experiment project programme का कार्यान्वयन इसरो तथा डाक डाक तार विभाग ने फ्रांस जर्मनी के सैम्फोनिया उपग्रह के सहयोग से उन्नीस सौ पचहत्तर, उन्नीस सौ सतहत्तर से उन्यासी तक किया। Arrear passenger payload experiment Bharat का प्रथम भूस्थिर और प्रायोगिक संचार उपग्रह था, जिसे 19 जून 1981 को प्रक्षेपित किया गया था। एप्पल भी कहते हैं इसे आप लोग।
स्टेम सेलों का अनुसंधान बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि स्टेम सेल में एक महत्वपूर्ण भ्रूण के निर्माण की बेहद क्षमता निर्मित है। इसमें विभिन्न रोगों से निजात में सहायता मिलती है। स्टेम कोशिका संबंधी अनुसंधान में मधुमेह, अल, अल्जाइमर रोग, पार्किंसंस रोग, ल्यूकेमिया, हेपेटाइटिस, पक्षाघात और हृदय रोग आदि से पीड़ित लोगों के लिए आशा की नई किरण दिखाई देने लगी हैं। ऑप्टिकल फाइबर प्रकाशिक तंतु पूर्ण आंतरिक परावर्तन के सिद्धांत पर आधारित एक ऐसी युक्ति है जिसके द्वारा प्रकाश के सिग्नल को इसकी तीव्रता में बिना क्षय हुए एक स्थान से दूसरे स्थान तक स्थानांतरित किया जा सकता है। ऑप्टिकल फाइबर क्वार्ट्ज कांच के बहुत लंबे तथा पतले हजारों रेशों से मिलकर बना होता है। प्रत्येक रेशे की मोटाई लगभग दस की पावर माइनस चार सेंटीमीटर होती है। रेफ्रिजरेटर में खाद्य पदार्थ ताज़ा रखने हेतु सुरक्षित तापमान चार डिग्री सेल्सियस है। अमेरिका के एफ लेवी को रेडियो कार्बन प्रणाली के आविष्कार का श्रेय जाता है, जिसने सर्वप्रथम उन्नीस सौ उनचास में कार्बन पर आधारित तिथियों के निर्धारण की विधि की घोषणा की थी। रेडियो कार्बन का अर्थ कार्बन चौदह की विघटन प्रक्रिया से संबंध रखता है। व्यक्तियों की जेनेटिक स्तर पर पहचान में इस्तेमाल तकनीक को ही एन एन फिंगरप्रिंट अथवा डीएनए प्रोफाइलिंग कहते हैं। डीएनए प्रोफाइलिंग टेक्नोलॉजी से जले हुए अथवा पहचाने में ना आने वाले मृत शरीरों का भी पहचान की जा सकती है। डीएनए की प्रोफाइलिंग के लिए मुख्य रूप से जैविकीय नमूने की जरूरत पड़ती है और जैविकीय नमूने में खून के धक्के धब्बे, जड़ सहित बाल का टुकड़ा, वीर, त्वचा कोशिकाएं, मुंह पर रखा कपड़ा, लार, अस्थि मज्जा अथवा किसी ऊतक की कोशिकाएं शामिल भी जा सकती हैं। और डीएनए फिंगरप्रिंट का विकास सबसे पहले पहली बार उन्नीस सौ चौरासी में ब्रिटिश वैज्ञानिक या, यालिक जेफी ने किया था। रडार का प्रयोग रेडियो तरंगों द्वारा वस्तुओं की उपस्थिति और स्थिति ज्ञात करने के लिए किया जाता है। इसके द्वारा यह भी पता लगाया जा सकता है कि वायुयान की गति तथा दिशा की क्या स्थिति है। विश्व का प्रथम ताप ऊष्मीय विलवणीकरण संयंत्र भारत के लक्षद्वीप की राजधानी कवारती में संस्थापित किया गया। यह प्रतिदिन एक लाख लीटर आलवण जल का उत्पादन करेगा। कैसिनी नासा द्वारा शनि एवं उनके उपग्रहों के अध्ययन हेतु प्रक्षेपित रोबोटिक अंतरिक्ष यान है। अंतर्राष्ट्रीय ताप नाभिकीय प्रायोगिक रिएक्टर संलग्न ऊर्जा की संभावनाओं को प्रदर्शित करने हेतु संयुक्त अंतर्राष्ट्रीय अनुसंधान एवं विकास परियोजना है। इस परियोजना में यूरोपीय संघ, जापान, चीन, भारत, दक्षिण कोरिया, रूसी संघ, संयुक्त राज्य अमेरिका की सहभागिता है। यह परियोजना दक्षिण फ्रांस के कद्रास नगर में है। राष्ट्रीय अंटार्कटिक एवं महासागर अनुसंधान संस्थान गोवा ने हिमालय में काफ़ी ऊंचाई पर एक अनुसंधान केंद्र ध्रुवीय एवं क्रायोस्फीयर रिसर्च स्थापित किया, जिसे हिमांश कहा जाता है। तेरह सौ पचास फीट यानी कि आप माफ करिए तेरह हज़ार पाँच सौ फीट यानी कि चार हज़ार मीटर से अधिक से ऊपर स्पीति हिमाचल प्रदेश में एक सुदूर स्थान पर है। भारत के गुजरात में स्थित चरंका सौर पार्क अमेरिका के बाद दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा फोटोवोल्टिक पावर स्टेशन है।
सौर ताला परियोजना भुज गुजरात में स्थापित किया गया है। हरियाणा के ग्वाल पहाड़ी में भारत एवं फ्रांस के सहयोग से सौर ऊर्जा अनुसंधान केंद्र की स्थापना की गई और राजस्थान के जोधपुर जिले में एक सौर ताप ऊर्जा केंद्र की भी स्थापना की गई है। अक्षय ऊर्जा के इस्तेमाल को बढ़ावा देने और बढ़ कदम बढ़ाते हुए दीव मार्च 2018 के प्रारंभ में सौर ऊर्जा से 100 परसेंट चलने वाला देश का पहला केंद्र शासित प्रदेश बन गया। याद रहे कि दीव का क्षेत्रफल लगभग 40 वर्ग किलोमीटर है। जमीन की कमी के बावजूद लगभग 50 एकड़ से भी ज़्यादा जमीन पर सोलर पावर प्लांट लगाए गए हैं। अब आप सोचिए कि जो कच्चा तेल है, आप सभी जानते हैं डीजल पेट्रोल, ये एक समय के बाद खत्म हो जाएगा गैस, तो हमारे पास ऊर्जा का विकल्प तो होना चाहिए, क्योंकि आप सोचिए कि ऊर्जा बहुत ज़रूरी हो चुकी है। आप लोग एक दिन सोच भी नहीं सकते हैं, वरना आप सोचिए कि मोबाइल चार्ज नहीं होगा आपका। कुछ प्रमुख आधुनिक आविष्कार उनके आविष्कारक हो गए, आविष्कार हो गए आविष्कारक एलईडी निक हॉलो न्यायिक, machine gun James Packer, mobile phone Martin Cooper, jet engine Frank Whittle, laser T H Maiman, परमाणु बम जे रॉबर्ट ओपेनहाइमर, पिछे पास Wernher von Braun, hydrogen bomb Edward Teller, neutron bomb Samuel T Cohen, electronic computer L Eckert एवं Mauchly, super conductor H Kamerlingh, television J L Baird, radar आधुनिक टेलर टेलर एवं Young, gas engine Daimler, diesel engine Rudolph. ठीक है, यहाँ भी कुछ पॉइंट है, इन्हें भी याद रखिएगा। ये कुछ प्रमुख संस्थाएं, ये संस्था हो गई, इनके मुख्यालय हो गए। मुख्य विशेषता राष्ट्रीय प्रतिरक्षा विज्ञान संस्थान एन आई आई नई दिल्ली में है। जीव विज्ञान में चुनौतीपूर्ण प्रश्नों के समाधान के लिए विभिन्न जांचकर्ताओं को एक साथ लाने वाले वाले अंदाज में वैज्ञानिक कार्यक्रमों का विस्तार जारी रखा ताकि स्वास्थ्य सेवा में सुधार हो सके। राष्ट्रीय कोशिका विज्ञान केंद्र एन सी सी एस ये पुणे में देखने को मिलेगा। इस केंद्र ने अपने पी एच डी कार्यक्रमों में युवा वैज्ञानिक प्रतिभा और शोध शोधार्थियों को बढ़ावा देने में और संरचनात्मक जीव विज्ञान, स्टेम सेल जीव विज्ञान में अत्याधुनिक अनुसंधान के क्षेत्रों में काम करने में नई पहल की है। फिर आप देखेंगे डीएनए फिंगरप्रिंट एवं निदान केंद्र सी डी एफ डी ये हैदराबाद में यह कृषि एवं प्रसंस्कृत उत्पादों को कृषि जिनसों के नमूनों की शुद्धता जांचने की सेवा प्रदान करता है। जीव विज्ञान संस्थान आई एल एस भुवनेश्वर में इस संस्थान का जोर संक्रामक रोग, जीव विज्ञान, जीन गतिविधियों और नियमक तथा ट्रांसलेशन नेशनल शोध पर है। राष्ट्रीय मस्तिष्क अनुसंधान केंद्र एन वी आर सी मानेसर, यह केंद्र मिर्गी और ब्रेन मैपिंग पर बहुविषयक अनुसंधान और प्रशिक्षण में लगा हुआ है। राजीव गांधी जैव प्रौद्योगिकी केंद्र आरसीबी आरजीसीबी तिरुवनंतपुरम में यह केंद्र गंभीर रोगों के जीव विज्ञान, तीव्र रोगों के जीव विज्ञान और रोग जैविक प्रौद्योगिकी के संबंध में अनुसंधान कार्यक्रमों पर काम कर रहा है। जीव संसाधन एवं संसाधन एवं सतत विकास संस्थान आई वी एस डी इम्फाल में यह संस्थान पूर्वोत्तर क्षेत्र के सामाजिक आर्थिक विकास के लिए जैव संसाधन के संरक्षण और सतत उपयोग में लगा हुआ है। राष्ट्रीय जैव चिकित्सा जीनोमिक्स संस्थान ए कल्याणी, यह संस्थान स्वास्थ्य एवं रोगों के लिए जीनोमिक की में तीव्रता लाने और रोगों एवं स्वास्थ्य संबंधी लक्षणों जानकारी देने वाले जेनेटिक प्रमाण तलाशने में। क्षेत्रीय जैव प्रौद्योगिकी केंद्र फरीदाबाद, यह केंद्र विविध विषयों में विश्व स्तरीय शिक्षा प्रशिक्षण मुहैया करा रहा है। राष्ट्रीय पशु पशु जैव प्रौद्योगिकी संस्थान ये हैदराबाद में, इस संस्थान ने संक्रामक रोगों बुसे बुसेलोसिस और theileriosis, babesiosis, Newcastle disease virus NDV, leptospirosis, toxoplasmosis, mastitis, pest pest de petit petit ruminants virus PPR और फुट एंड माउथ डिजीज तथा पर तथा इन रोगों के निदान और रोकथाम के लिए नए तरीके विकसित करने पर पहल की है। राष्ट्रीय कृषि खाद्य एवं जैव प्रौद्योगिकी संस्थान ये मोहाली में, यह केंद्र उसी स्थान पर बायोटेक क्लस्टर बनाने के लिए अनुसंधान कार्यक्रम और प्रौद्योगिकियों में जुटा हुआ है। तो ये कहानी रही आपकी विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी की, साइंस एंड टेक्नोलॉजी की कहानी निपट गई। बहुत कुछ जान लिया आपने। अब इसमें हम लोग कंप्यूटर के बारे में बात करेंगे, उस पर भी विस्तार से ही बात करेंगे और आप एंजॉय करते ही रहिए। कुछ सुझाव हों आपके तो वो भी बता सकते हैं आप लोग। और साइंस टेक के लिए, इकोनॉमी के लिए आपसे कहता रहता हूँ कि करंट से ज़रूर जुड़े रहिए। इसीलिए कहता हूँ कि कम से कम एक पेपर ज़रूर फॉलो किया करिएगा, ठीक है। करंट अफेयर्स ज़रूरी रहता है। इसमें आप देखिए नए नए तकनीकी ज्ञान होते रहते हैं, नई नई तकनीक आती रहती है। चलिए फिर आप लोग एंजॉय करते रहिए, हम लोग तो मिलते ही रहेंगे।